जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से khortha king official पे। तो आइए ek mauni phool के सभी कविता को हम लोगों ने थ्योरी तो कंप्लीट हम लोगों ने देख लिया है। आज आपको ek mauni phool के कंप्लीट जितने भी MCQ हो सकते हैं वो सारे MCQ practice में हम लोग आज कवर करने वाले हैं। इकतीस कविता है, इकतीस कविता में से जो भी प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्नों को आज हम लोग कवर करने वाले हैं। ये फाइनल ek mauni phool का ये फाइनल MCQ नहीं है, एक वीडियो इसके बाद में और आपको दिया जाएगा, लेकिन अभी आपको फिलहाल के लिए जो वो एक प्रैक्टिस के माध्यम के रूप में कह सकते हैं कि ये दिया जा रहा है, है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो ek mauni phool कविता संग्रह के बारे में हम लोग जान लेते हैं। ek mauni phool सबसे पहले आपको पता है कि यह एक कविता संग्रह है, है ना, जिसको संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखा गया है। इसका तीन बार प्रकाशन हुआ है, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ अट्ठासी और दो हज़ार तीन में। रामधन प्रकाशन इसका प्रकाशक के रूप में जाना जाता है, है ना। पहला एक बात यह विचार लिखवैया जो है वो डॉक्टर ए के झा हैं। इसमें से कुल इकतीस कविता है। इसकी पहली कविता प्रार्थना है और इसकी आखिरी कविता जो वो विदाई है। तो यहाँ से भी सवाल जो वो पूछे जा सकते हैं, इतने प्रश्न तो आपको यहाँ से भी पूछा जा सकता है। ek mauni phool जो किताब लिखा गया था उसमें से कई सारे साहित्यकारों ने इसका और कई लोगों ने इसका जो वो आ, कह सकते हैं कि सराहना भी किया। जैसे डॉक्टर दयानंद जो थे, जो एक साहित्यकार और हिंदी सम, संपादक हैं, उन्होंने लिखा था कि ek mauni phool जो वो अंधेरे का चिराग है। ठीक उसी प्रकार से इनखर रचना गुला आज कर जुगें सभे समाजे के होबे के सामर्थ्य रखा है। यह महेश गोलवार जी के द्वारा बोला गया था इनकी रचनाओं को देख करके और पढ़ करके। ठीक उसी प्रकार से आगे भी ek mauni phool कवि की पहली और एकमात्र निजी कविता संग्रह पुस्तक है जो खोरठा में किसी साहित्यिक कृति का तीन बार प्रकाशन नहीं हुआ है। यानी कह सकते हैं कि किसी भी कवि की ये पहली और एकमात्र निजी कविता संग्रह है ना पुस्तक जो था, जो कि खोरठा में है ना, ऐसा माना जाता था। हालांकि अब धीरे धीरे ये सब धीरे धीरे अब कई सारी पुस्तकें ऐसी आने लगी है, लेकिन उस समय के लिए यह एकमात्र पुस्तक जो वो माना जाता था उस समय के लिए। आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा बता दें संतोष कुमार महतो जी के बारे में। संतोष कुमार महतो जी के जीवन परिचय से अगर बात करें तो इनका जन्म दो सितंबर उन्नीस सौ तीस ईस्वी को गांगजोरी जैना मोड़ बोकारो में इनका जो वो जन्म होता है दो सितंबर उन्नीस सौ तीस को। इनके माता का नाम छुटमनी देवी और इनके पिता का नाम तालो महतो रहता है। पेशा से अगर बात करें तो ये एक शिक्षक थे जो कि डीवीसी चंद्रपुरा बोकारो में इन्होंने जो वो शिक्षक के रूप में इन्होंने कार्य भी किया है, है ना। तो ये भी आपको याद रखना। उसके अलावे इन्होंने एमए जो वो ज्योग्राफी ऑनर्स से उन्नीस सौ सत्तावन में इन्होंने एमए भी किया है ज्योग्राफी ऑनर्स से। निधन अगर बात करें तो संतोष कुमार महतो जी का निधन चौबीस नवंबर दो हज़ार तेरह को इनका जो वो निधन हो गया। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी।
अगर बात करें इनकी कुछ रचनाओं की तो एक ek mauni phool जो कि एक कविता संग्रह जिसमें इकतालीस कविता है, एक पथिया डोंगल महुआ इकतीस कविता, माफ कीजिएगा इकतीस कविता है, एक पथिया डोंगल महुआ, रूसल भोला, जनकपुर एक नेवता, सहानुभूति से बड़ो संपत्ति, एखन बाँची रहो भेलो दाय और आपन घर ही आपन नाय, ये सभी कविता इनके द्वारा लिखी गई कविता है। एक पथिया डोंगल महुआ बता दें कि यह एक संज्ञा संपा, संपादन है, यानी इसमें कई सारे कविता एक कवि की रचनाएं इसमें से शामिल किया गया है, यानी कई साहित्यकारों के अलग अलग साहित्यकारों के इसमें से कविता को शामिल किया गया है और संकलन किया गया है। ठीक है, तो ये कविता संकलन है जिसमें से अलग अलग साहित्यकारों की कविता इसमें से शामिल किया गया है, जिसमें से याद रखेंगे संतोष कुमार महतो जी की पांच कविता, ये पांचों कविता जो वो इसमें से दिया हुआ है एक पथिया डोंगल महुआ में। अब हम बात करते हैं थोड़ा परिचय से, जो भी प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्नों पे। अब एक एक करके जो भी प्रश्न बन सकते हैं वो सारे कंप्लीट हम लोग जो वो टॉपिक वाइज कवर करते हुए चलेंगे। Ek mauni phool कैसन रचना लागे, तो यह एक कविता संग्रह है, तो पहला सवाल यही बन सकता है। दूसरा सवाल है ek mauni phool कविता गोछ ककर लिखल लागे, तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। अगला सवाल है कि ek mauni phool किताब में कई गो कविता है, तो इसमें से कुल इकतीस कविता है, है ना, इकतीस कविता इसमें शामिल है। Ek mauni phool किताब का पहिल प्रकाशन बछर बताओ तो उन्नीस सौ छियासी का जो पहला प्रकाशन है, उन्नीस सौ अट्ठासी जो दूसरा और दो हज़ार तीन जो इसका तीसरा प्रकाशन है। तो ये तीनों आपको याद रखने है ना। तो पहला प्रकाशन पूछा जा रहा है तो उन्नीस सौ छियासी हो जाएगा। अगला सवाल है कि ek mauni phool का दूसरा प्रकाशन बछर तो उन्नीस सौ अट्ठासी है और तीसरा जो वो दो हज़ार तीन है। Ek mauni phool कर प्रकाशक संस्था लागे तो रामधन प्रकाशन, इनके इसका नाम याद रखनी है। अगला सवाल है कि ek mauni phool के एक बात या विचार लिखवैया कौन है, तो ए के झा जी, जो कि अभी हमने बात किया था इसके बारे में, है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए के झा, इसका जो वो सही आंसर हो जाएगा। Ek mauni phool के पहिल कविता लागे तो ek mauni phool का पहले कविता जो वो प्रार्थना है, है ना, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रार्थना। Ek mauni phool के आखिरी कविता संग्रह कौन ए, कविता लागे तो ek mauni phool की आखिरी कविता जो है वो, वो है विदाई। तो पहली कविता है प्रार्थना और आखिरी कविता है विदाई, ये भी आपको याद रखनी है। Ek mauni phool कविता संग्रह से संबंधित सही कथन के छांटा, तो ek mauni phool संतोष कुमार, एकर लेखक संतोष कुमार महतो लागत, तो ये बिल्कुल सही है। एकर प्रकाशन उन्नीस सौ छियासी, अठासी और दो हज़ार तीन में भेल रहे, ये भी सही है। Ek mauni phool किताबें इकतीस को कविता शामिल है, तो ये सभी कथन जो वो सही है ek mauni phool को लेकर के, है ना। तो Ek mauni phool कविता संग्रह से संबंधित ये सभी कथन सही है। एकर में कौन कविता ek mauni phool के नख है, तो Ek mauni phool में से इनमें से कौन सा नहीं है, ये आपसे पूछा गया है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, चनफन मानुस। चनफन मानुस जो वो Ek mauni phool की कविता नहीं है। चनफन मानुस याद रखेंगे खोरठा काठे पैदे खंडी जो कि ए के झा जी के द्वारा लिखा गया उसकी, उसी की कविता है उस पुस्तक की। जबकि प्रार्थना, हरि हरि मिलन और धधाल मूसा ये सभी कविता जो वो Ek mauni phool की है। जबकि चनफन मानुस जो वो खोरठा काठे पैदे खंडी से लिखा गया ए के झा जी के द्वारा लिखी गई है। Ek mauni phool किताबें कविता ना लगे, इनमें से कौन सी कविता जो वो Ek mauni phool की नहीं है?
तो यहाँ पे चंद्रपुरा दर्शन, बैंगन पोड़ा और हमें तोहर से नाय किछु मांगबो, ये तीनों कविता तो ek mauni phool की है। जबकि स्वागत कविता की अगर बात करें तो यह कविता जो वो किससे लिया गया है? यह कविता लिया गया है खोरठा काठे पैदे खंडी से। अगली कवि अगला सवाल है कि ek mauni phool किताबें कविता ना लगे तो ईटा हके कहाँ न्याय, नीत गजगज काहे करे मौके, गधा के बाप कहे तो लौतन जुगत भावत। तो यहाँ पे जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? लौतन जुगत भावत। लौतन जुगत भावत यह ए के झा जी के द्वारा लिखा गया कविता है, यह संतोष कुमार महतो जी ने नहीं लिखा है। ऊपर के तीनों कविता तो ये संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखा गया है और ek mauni phool में ये शामिल है। जबकि लौतन जुगत भावत ये खोरठा काठे पैदे खंडी ए के झा जी के द्वारा लिखी गई कविता है। अगला सवाल है कि ek mauni phool किताबें कविता ना लगे, इनमें से कौन सी कविता जो वो ek mauni phool की नहीं है? तो डहरेक डोमानी, चमचा, पढ़वैये सब छौकी और हामनिक परिपाटी। तो यहाँ पे डहरेक डोमानी अगर बात करें इस कविता की तो यह खोरठा काठे पैदे खंडी की चौथी कविता है, है ना, जो कि खोरठा काठे पैदे खंडी की कविता है और ये ए के झा जी के द्वारा लिखा गया है। जबकि चमचा, पढ़वैये छुआ सबके और हामनिक परिपाटी, ये तीनों कविता जो वो ek mauni phool में शामिल है। यहाँ पे पूछा गया था कि कौन सी के, ए, कविता नहीं है ek mauni phool की, तो यहाँ पे डहरेक डोबानी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि ek mauni phool किताबें कविता नाय लगे, इनमें से कौन सी कविता ek mauni phool में नहीं छपी हुई है? तो इसका भी आंसर हो जाएगा मानुस ना मेड़। मानुस ना मेड़ इसका जो वो सही आंसर हो जाएगा, जो कि खोरठा काठे पैदे खंडी की कविता है। जबकि दलाल, दुनिया पलटलो, पुरनाचार और टीवी प्रचार, ये तीनों कविता जो वो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई है। अगला सवाल है कि ek mauni phool किताबें कविता ना लगे, इनमें से कौन सी कविता ek mauni phool की नहीं है? तो एखन तीन हानि पानी एक हानि नाय भरे, जे रक्षक से भक्षक और मर्दानी, ये तीनों कविता तो ek mauni phool की है। जबकि राधा ले यह कविता ए के झा जी के द्वारा लिखा गया है, जो कि खोरठा काठे पैदे खंडी में शामिल है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ek mauni phool किताबें कविता ना लगे, इनमें से कौन सी कविता ek mauni phool की नहीं है? तो हामे जे लागो घर भतुआ, सरस्वती माए घर और पपीता खेती, ये तीनों कविता तो लिया गया है। जबकि साध कविता यह जो वो ek mauni phool की कविता नहीं है। ek mauni phool किताबें कविता ना लगे, इनमें से कौन सी कविता ek mauni phool की नहीं है? तो यहाँ पे कविता कांदना, ये कविता जो वो ek mauni phool की नहीं है। जबकि हमनिक बोर्न झार संगनाता, चासक छुआ भेला बबुआन और बड़ी मायर, ये तीनों कविता तो ek mauni phool की है। जबकि कविता कांदना यह कवि यह कविता जो वो किससे लिया गया? ek mauni phool से नहीं, यह कविता जो वो कह सकते हैं कि खोरठा काठे पैदे खंडी से लिया गया है, है ना। चलिए अगला सवाल है कि ek mauni phool किताबें कविता नख है, इनमें से कौन सी कविता ek mauni phool की नहीं है? तो यहाँ पे ऐसो हते बोड़ो नुनू मैट्रिक पास, तेल मालिश और मुदा दागटा रही जाए, ये तीनों कविता ek mauni phool की ली गई है। जबकि मीरा चाही गोला नाई, ये ए के झा जी के द्वारा लिखी गई कविता है खोरठा काठे पैदे खंडी की।
बीसवां सवाल है कि ek mauni phool किताबें कविता नाय लगे, इनमें से कौन सी कविता जो वो ek mauni phool की नहीं है? तो धान चोरी, ई बछर हते दादा शादी और विपद भैला भारी, ये तीनों कविता जो वो ek mauni phool की है, जबकि आज़ादी कविता जो वो खोरठा काठे पैदे खंडी से लिया गया है, जो कि ए के झा जी के द्वारा लिखी गई है। अगला सवाल है कि एकर में कौन कविता ek mauni phool के लागे, इनमें से कौन सी कविता जो वो ek mauni phool से लिया गया है? तो मिलेट्स मर्सी, सपटल साड़ा और मोरेक लूर, ये तीनों कविता तो खोरठा काठे पैदे खंडी से लिया गया है, जबकि विदाई जो वो ek mauni phool की ये आखिरी कविता है, है ना। तो ek mauni phool से इसमें से कौन सी लिया गया कविता है? तो विदाई जो वो ek mauni phool की आखिरी कविता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पे। अब आपका जो वो कविता यहाँ से सेक्शन जो वो शुरुआत होता है, एक एक करके सभी कविताओं से प्रश्नों को हम लोग देखते चलते हैं। पहला कविता का नाम था प्रार्थना। तो आइए प्रार्थना से जो भी प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्नों को हम लोग देखते हैं। प्रार्थना केकर लिखल कविता लगे, तो यह तो पहला सवाल बन सकता है कि प्रार्थना केकर लिखल कविता लगे, तो यह जो वो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। संतोष कुमार महतो जी ने लिखा है प्रार्थना कविता। अगला सवाल है कि प-, प्रार्थना कविता कौन किताबें छपल है? प्रार्थना कविता कौन किताबें छपल है? तो ek mauni phool में यह छपी हुई कविता है। ek mauni phool कविता गोछ कर पहिल कविता कौन लगे? तो ek mauni phool कविता संग्रह की पहली कविता जो वो उसका नाम है प्रार्थना और आखिरी कविता जो वो विदाई है, है ना। एक प्रार्थना कविताएं कवि केकर से प्रार्थना करल हत, तो यहाँ पे कवि जो है वो ek mauni phool में जो प्रार्थना जो पहली कविता है यहाँ पे कवि जो वो किससे प्रार्थना करते हैं? तो भगवान से यहाँ पे प्रार्थना कर रहे हैं। अगला सवाल है कि प्रार्थना कर माने की है वो, तो प्रार्थना का अर्थ यहाँ पे क्या होता है? तो प्रार्थना का अर्थ निवेदन, कामना या विनती करना, ये सभी होता है। अगला सवाल है कि हे भगवान दया निधान सुखे राखिया काया प्राण, हिया काया माने की हो वो, तो काया का अर्थ होता है शरीर, यानी आपका देह जो है वो शरीर, है ना। तो बोलते हैं कि हे भगवान दया निधान, कि हे भगवान आप दया निधान हैं, सुखे राखिया काया प्राण, कि हम लोगों का जरी-, शरीर जो वो सुखे रखिए, यानी अच्छे से रखिएगा काया प्राण, है ना। तो शरीर यहाँ पे हो जाएगा, काया का अर्थ होता है। अगला सवाल है कि ई कविताएं सभे मानव के केकर संतान कहल गेल है, तो इस कविता में सभी मानव को जो वो किसकी संतान कही गई है? तो यहाँ पे इस कविता में सभी को जो वो मनु के संतान कहा गया है। किसको? मनु के संतान कहे गए। दिन रात रहित रत आपन कर्म में, अनुराग राखिए आपन धर्म में। हिया रत और अनुराग कर माने यहाँ पे की है, तो यहाँ पे रत और अनुराग का अर्थ क्या है? तो कार्य में लीन और स्नेह, कार्य में तत्पर रहना और लगाव बना, बनाए रखना, और कार्य में लिप्त होना और भक्ति करना। तो ये सभी बातें यहाँ पे किया गया है। रत का अर्थ होता है किसी भी कार्यों में लगा हुआ होना, और अनुराग का अर्थ होता है स्नेह, प्यार, लगाव, भक्ति, है ना। तो ये सभी चीजें होता है अनुराग का अर्थ।
अगला सवाल है कि कवि भगवान से प्रार्थना कौन रूप में करल हत? तो यहाँ पे भगवान जो वो कवि से किस रूप में प्रार्थना करते हैं? तो यहाँ पे जो कवि ने दिखाया गया वो मंगलाचरण के रूप में, गीत रूप में, प्रार्थना के रूप में, ये सभी रूपों में यहाँ पे दिखाया गया है। अगला सवाल है कि प्रगति कर माने की है वो है बताओ। तो यहाँ पे प्रगति का अर्थ क्या होता है? तो प्रगति का अर्थ होता है, एक तो होता है आगे की ओर, आगे की ओर बढ़ना और सामूहिक रूप से होने वाली उन्नति। एक होता है कि केवल आप आगे बढ़ रहे हैं, केवल आपका विकास हो रहा है, तो ये कह सकते हैं कि प्रगति नहीं हुआ, उसमें से केवल आपका विकास हो रहा है, आप आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन अगर सामूहिक रूप से अगर पूरा एक समाज आगे बढ़ रहा है तो उसी को जो वो प्रगति कहा जाता है। तो यहाँ पे पूछा गया कि प्रगति के माने की है वो तो आगे की ओर बढ़ना और सामूहिक रूप से होने वाली उन्नति को ही जो वो प्रगति कहा जाता है। तो इसलिए इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी बी और सी, ये दोनों आंसर जो वो इसका सही है। अब दूसरी कविता है हरि हरि मिलन कहकर लिखल कर रचना लागे, तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। अगला सवाल है कि हर हरि मिलन, यहाँ पे हर हरि मिलन है, है ना, हर और हरि मिलन कौन किताबें छपल कविता लगे, तो ek mauni phool से यह छपी हुई कविता है। अगला सवाल है कि हर हरि मिलन कविताएं कौन समस्या दिखावल गेल है? तो यहाँ पे हर हरि मिलन कविता में जो दिखाया गया वो किस समस्या पर आधारित है? तो यहाँ पे पारिवारिक समस्या को लेकर के इस कविता में जो वो दर्शाया गया है। तो यहाँ पे जो बातें किया गया है वो पारिवारिक समस्या के ऊपर में लिखा गया है। अगला सवाल है कि हर हरि मिलन कविताएं हर केकरा कहल गेल है? तो यहाँ पे हर जो बोला गया है वो शिव को बोला गया है और हरि जो बोला गया वो विष्णु को बोला गया है। तो हर यहाँ पे शिव को और हरि जो बोला गया वो विष्णु को बोला गया है। अगला सवाल है कि हर हरि मिलन कविताएं हरि केकरा कहल गेल, तो हरि जो वो विष्णु को कहा गया है और हर जो बोला गया वो किसको बोला गया, तो शिव को बोला गया है, है ना। तो ये दोनों चीजें आपको ध्यान रखनी। अगला सवाल है कि हर यानी शिव और हरि यानी विष्णु की लेल एक दोसर से भेंट करे जाहला। तो सबसे पहले तो वो अब मिलने के लिए जा रहे होते हैं, अपना अपना समस्या जो वो निपटाने के लिए जा रहे होते हैं, है ना। और अशांति के बीच में कैसे शांति लाया जाए इस विचार को लेकर के दोनों जो वो एक दूसरे से मिलने के लिए जाते हैं। शिव जी चाहते हैं कि हम विष्णु जी के पास जाएं और वहां पे अपनी समस्या सुनाए और आपका अपना समस्या जो वो निदान करें, और उधर विष्णु जी भी चाहते हैं कि हम जी, शिव जी से जाकर के भेंट करें और अपना समस्या सुनाएं, जो भी अपना अपना समस्या है उसको कैसे निपटाया जाए, कैसे हटाया जाए। जब दोनों आपस में मिलते हैं तो बोलते हैं कि हम तोर जगह समस्या सुनने जा लियो, तू अपन दुखड़ा सुना दिले। तो यानी दोनों को कुल मिला करके बोलते हैं दोनों का एक, एक समस्या एक ही हो, आराम से वहीं पे नाचते गाते हैं, चीलम वगैरह मारते हैं, फूंक फूंक मारते हैं, बोलते हैं कि अब चलिए आराम से फिर अपन अपन मार्ग में यह कोनो तरी मैनेज करो आर की। तो कहानी तो बोलेगी घर घर के कहानी है ये को। तो उसी तरह से वहाँ पे दोनों जो वो निकल जाते हैं। तो ये सभी बातों को लेकर के ही जो वो एक दूसरे से मिलने के लिए जा रहे होते हैं। अगला सवाल है कि सही कथन के छांटा, यहाँ पे क्या हर यानी शिव की सवारी किसका है, तो गरुड़ है।
बोलते हैं कि यहाँ पे सही कथन के छांटा, यानी हर यानी शिव जो है वो शिव की सवारी जो वो गरुड़ लागे, हरि यानी विष्णु जी की सवारी सांड लागे। तो यहाँ पे बताना कि ये दोनों सही कथन सही है, यानी दोनों सही है या इनमें से कोई सही नहीं है। तो आप सभी को पता है कि हर यानी शिव, शिव जी की सवारी जो वो क्या है, सांड है, है ना। तो पहला तो गलत है। और फिर है कि हरि यानी विष्णु जी की सवारी सांड है, ये गलत है क्योंकि विष्णु जी की सवारी जो वो गरुड़ है। तो ये दोनों कथन जो वो गलत है, इसलिए इसका आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि शिव जी की सवारी जो वो सांड है और विष्णु जी की सवारी गरुड़ है, ये एक दूसरे से उल्टा कर दिया गया है, इसलिए इसका आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला सवाल है कि हर आर हरि डहरे मिलल बादे कौन गाछे छावे बैठला और एक दूसरे से समस्या बखान करला। तो ये दो, दोनों जो वो बर गाछ के नीचे बैठते हैं और वहीं पे अपना समस्या जो वो सुनाते हैं एक दूसरे को। ये कविताएं हर कहकर प्रतीक रूप में देखवल गेल है। तो यहाँ पे ये सभी रूप में एगो बाप एक दूगो बेटा, एक बेटा गोदा और दूसर बेटा चालाक, गोदा काम करे ना और चालाक घूरते रहे। तो यहाँ पे हर यानी शिव, शिव जी के आपको पता है कि गणेश और कार्तिक दो बेटा थे। तो कार्तिक थोड़ा चनफनिया यानी थोड़ा कह सकते हैं कि चनफनिया थे यानी फुर्तीबाज थे, जबकि गणेश जो थे वो क्या थे, गोदा, गोदा यानी थोड़ा सुस्त किस्म के थे गणेश जी, है ना। तो ये दोनों बेटा थे, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ये सभी रूप में जो वो दिखाया गया है। शिव जी के दो गो बेटा का नाम की लागे तो गणेश और कार्तिक, ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला सवाल है कि हरि यानी विष्णु जी के बहु पत्नी के नाम की लागे, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला सवाल है कि हर हरि मिलन कविता की संदेश दे है, तो हर हरि मिलन में शांति और अशांति एक ही ठामे रहा है, यह बातें जो वो बोलते हैं कि जहाँ शांति रहो वहीं अशांति भी हो। अब डिपेंड करो कि कौन तरी तुम ओकरा निपटावेल चाहो, है ना। अगर चाहले तो शांति हो तो और ना तो फिर अशांति भी है, तो दुइयो एक जगह रहो, शांति और अशांति कोनो अलग अलग जगह ना है। को बहुत आदमी खोजो थी कि कहीं ऐसा चल जीतलिए जगह जहाँ पे शांति रहतले, तो शांति कहीं ना है, खाली है तो दुइयो चीज़ है, शांति और अशांति दोनों एक जगह रहो। तो एक आंसर की वजह से ऑप्शन बी, यानी शांति और अशांति एक ही ठामे रहा है। अगला सवाल यहाँ पे धधायल मूसा से है। धधायल मूसा कविता कौन किताबें छपल है, तो यह ek mauni phool में छपी हुई कविता है। अगला सवाल है कि धधायल मूसा केकर लिखल कविता लागे, तो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। धधायल मूसा कविताएं मूसा केकर प्रतीक रूप में देखल गेले, तो यहाँ पे बाहरी लोग को जो वो मूसा जो वो बताया गया है। धधायल मूसा कविताएं धधायल कर माने की है वो, तो धधायल का अर्थ क्या होता है यहाँ पे, तो धधायल का अर्थ मुख्य रूप में क्या होता है कि बहका, बहकल, या कह सकते हैं कि जो नहीं बोलते कि खाल दे लियो तो धधार लें ना खा लें रुक भूखे मर में, तो धधाना मतलब जो वो बातें अनसुना करना, कह सकते हैं कि बहकल या कह सकते हैं कि काम धाम ढंग से नहीं करना कोई भी चीज़ को, या तो खाने के लिए दे रहे तो नहीं खा रहा है। कई बार बोलते हैं कि अभी खाए दे लियो ना खा ले धधाए लें, देखियो यहो ना मिलतो तब ठीक है कहीं भी, तो यही चीज़ है, है ना। तो धधायल का अर्थ होता है वही। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार से हो जाएगा, है ना। अगला सवाल है मने मने खैलों गुड़ चीरा, यहाँ यह जो वो लिया गया वो क्या है? तो मने मने खैलों गुड़ चीरा यह दरअसल क्या है? यह एक मुहावरा है, है ना, और मुहावरा को खोरठा में आहना कहा जाता है। अगला सवाल है कि मने मने खैलों गुड़ चीरा माने बतावा। तो मने मने खैलों गुड़ चीरा मतलब अंदर अंदर नितराक या खुश होना और भीतर से हुल्लास हवे। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, है ना। तो अंदर से खुश हवे या भीतर से उल्लास होना या नितराना, तो उसी को बोलते हैं मने मने खैलों गुड़ चीरा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। धधायल मूसा कविताएं लौआ लतर केकर प्रतीक है? तो धधायल मूसा में लौआ लतर जो बताया गया वो किसका प्रतीक रूप में दिखाया गया है? तो झारखंड का सरल आत्मनिर्भर और अर्थव्यवस्था को जो वो उसी को दिखाया गया है, है ना। तो याद रखेंगे इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। झारखंड के सरल और आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था को जो वो दिखाया गया यहाँ पे लौआ लतर के रूप में। रेट फो कर माने की हबो, तो रेट फो का अर्थ यहाँ पे क्या है, इसका मान माने बताओ। तो यह एक मूसा मारने का दवा यानी चूहा मारने का यह एक दवा का नाम है रेट फो। सेसे मूसा से तंग भय के कवि जे कवि जे कोई की कहे खोजहत। तो कवि क्या है कि अंत में चूहा से तंग होकर के वो क्या कहना चाहते हैं, यानी मूसा से, यानी चाहे वो जो बाहरी लोग हैं, है ना, तो बाहरी लोग से तंग होकर के यहाँ पे क्या बताना चाहते हैं। तो बोलते हैं कि जहर मारे मूसा मारे खातिर जहर यानी रेट फो दिए के बात कर हथिन, गणेश जी के आपन वाहन के संभार संभार के रखे के बात करल गेल हथिन, है ना। तो ये दोनों कथन यहाँ पे इसका जो वो सही आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल है कि चूहों में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ से भी कई बार सवाल जो वो पूछे जाते हैं, तो कई लोगों ने इसका आंसर भी किया था। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी चालीस। अगला सवाल है कि चंद्रपुरा दर्शन केकर लिखल रचना लागे? तो चंद्रपुरा दर्शन यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। चंद्रपुरा दर्शन कौन किताबें छपल है? तो ek mauni phool में यह छपी हुई कविता है। चंद्रपुरा दर्शन कैसन कवि कैसन कविता लागे? तो चंद्रपुरा दर्शन यह किस प्रकार की कविता है? यहाँ से भी कई बार सवाल जो वो पूछे जाते हैं, किस तरह के सवाल भी आपसे पूछ लेंगे कि चंद्रपुरा दर्शन जो वो किस तरह की कविता है। एक तो सवाल यह पूछा जाएगा और यह भी पूछा जा सकता है कि किस किताब से लिया हुआ है या कौन किताबें उखरवल है या कौन किताबें छपल है। तो कौन किताबें छपल है, तो यह तो हो जाएगा ek mauni phool में छपी हुई कविता है। लेकिन अगर पूछे जी कि यह किस प्रकार की कविता है, है ना, कविता भी है तो किस प्रकार की कविता है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यह एक प्रतीकात्मक रूप में दिखाया गया कविता है। तो यह एक प्रतीकात्मक कविता है, ठीक है।
चंद्रपुरा ताप विद्युत कारखाना केकर प्रतीक रूपे देखल गेल है? तो यहाँ पे चंद्रपुरा ताप विद्युत कारखाना जो दिखाया गया है वो किस रूप में बताया गया है? तो यह जो दिखाया गया वो शिव के प्रतीक के रूप में दिखाया गया है। आजकल के काल आज के कल कारखाने औद्योगिक केंद्र जो वो आधुनिक तीर्थ है, यह बात जो वो किसके द्वारा बोला गया था? तो यह बातें जो वो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा बोला गया था कि आज के जो कल कारखाने औद्योगिक केंद्र जो है वो आधुनिक तीर्थ है, तो यह जवाहरलाल नेहरू के द्वारा बोला गया था। अगला सवाल है कि सीटीपीएस के पूर्ण रूप की है? तो सीटीपीएस यहाँ पे चर्चा करल गेल है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो चंद्रपुरा थर्मल पावर स्टेशन इसका जो वो फुल फॉर्म हो जाएगा, इसका ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे आते हैं अगले सवाल पे। चंद्रपुरा थर्मल पावर स्टेशन की स्थापना बच, कौन बछर भेल रहे? तो यहाँ से स्थापना वर्ष भी आपसे कई बार सवाल में यहाँ से पूछ लिया जाता है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो अक्टूबर उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना जो वो हुई थी। अगला सवाल है कि सीटीपीएस के लेतारे सही कथन ना है, इनमें से कौन सा कथन जो वो सही नहीं है? तो यह सवाल आपसे पूछा गया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पहला तो सवाल है कि चंद्रपुरा थर्मल पावर स्टेशन बोकारो जिला स्थित है। एकर स्थापना अमेरिका के सहयोग अक्टूबर उन्नीस सौ पैंसठ में भेल रहे, ये भी सही है, ये दोनों कथन सही है। एकर उत्पादन क्षमता 780 मेगावाट है, यह भी सही है। एकर स्थापना स्वर्ण रेखा जल विद्युत परियोजना के तहत करल गेल है, यह बात जो वो गलत है, क्योंकि यह जो वो दामोदर जल विद्युत परियोजना के तहत जो वो स्थापना इसकी की गई थी, इसलिए यह ऑप्शन जो वो डी जो वो गलत है, है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी ही गलत हो जाएगा, क्योंकि पूछा भी गया कि इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है, तो सही कौन सा नहीं है, डी गलत है। चंद्रपुरा ताप विद्युत केंद्र कौन ठामे स्थापित भेल है? तो चंद्रपुरा ताप विद्युत केंद्र जो वो किस जगह पे स्थापित है? तो रांगामाटी गांव एक स्थान है, वहीं पे यह जो वो स्थापित हुआ है। अगला सवाल है कि चंद्रपुरा ताप विद्युत केंद्र के लेतारे गलत उत्तर के छांटा, इनमें से चंद्रपुरा ताप विद्युत केंद्र के लेतारे कौन सा कथन जो वो गलत है? सीटीपीएस रंगामाटी गांव में स्थापित भेल है, यह सही है। सीटीपीएस में कोयला दुग्धा कोल वाशरी से आवो है, यह भी सही है। सीटीपीएस के समीप चंद्रपुरा जंक्शन है, ये सभी सही है। सीटीपीएस झारखंड के धनबाद जिला स्थित है, यह गलत है, क्योंकि यह जो वो कहाँ पे स्थित है, यह जो स्थित है वह बोकारो जिले में स्थित है, तो इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन डी जो वो गलत है। आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पे। गलत मिलान के छांटा, सीटीपीएस केकर प्रतीक है, तो यहाँ पे शिव जी करघनी के रूप में दिखाया गया है, तो ये बिल ये कह सकते हैं कि ये गलत है, है ना। सीटीपीएस जो प्रतीक बताया गया वो शिव जी का प्रतीक बताया गया, शिव जी के करघनी का प्रतीक नहीं बताया गया, इसलिए इसका पहला ये ऑप्शन गलत है। जबकि चिमनी पाइप जो बताया गया है वो शिव जी के नाके के निकास का प्रतीक जो वो बताया गया है। चंद्रपुरा स्टेशन जो बताया गया है वो शिव जी के माथा के चांद का प्रतीक के रूप में दिखाया गया है, जबकि आसपास का जो वो झाड़ जंगल है उसको शिव जी के जटाओं से का प्रतीक जो वो माना गया है, है ना। तो शिव जी की जटाओं का प्रतीक जो वो रूप में दिखाया गया है।
अगला सवाल है कि गलत मिलान के छांटा, इनमें से कौन सा मिलान जो वो गलत है? तो रेल रास्ता जो बताया गया है वो बताया गया है शिव जी के जनेऊ का प्रतीक। रेल लाइन जो वो शिव जी ने शिव जी का करगनी का प्रतीक बताया गया है, जबकि दुग्धा बासरी जो वो शिव जी के सहचरी के रूप में दिखाया गया है। जबकि उठल धुआं जो है वो किस रूप में दिखाया गया? तो, तो याद रखेंगे यहाँ पे शिव जी का स्नायु मंडली जो है वो यहाँ के नदी नाला का प्रतीक, जो वहाँ के नदी नाला का प्रतीक के रूप में दिखाया गया है। तो इसका ऑप्शन जो वो डी गलत है, बाकी के तीनों ऑप्शन सही हैं। अगला सवाल है कि द्वापर गंगा नदी के पासे है ना, तपस्यारत ही ये हमें पासे, भकभक धुआं उठा है आकाशे, चंद्रपुरा ताप विद्युत निकासे। ये पाता है तपस्यारत ही है कर भाव की है। तपस्यारत मतलब यहाँ पे क्या है कि हम लोग जो वो काम कर रहे जुड़े हुए हैं, क्योंकि आपको पता है कि या चंद्रपुरा स्कूल में पढ़ाते थे कवि जो थे संतोष कुमार महतो, वो चंद्रपुरा स्कूल में पढ़ाते थे, तो वही यहाँ पे बताने का प्रयास जो वो किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा कवि चंद्रपुरा स्कूल पढ़वे चाहला, इसीलिए यहाँ पे बोलते हैं कि तपस्यारत यानी ही है यहाँ पे, है ना। चलिए अगला सवाल है कि ई कविताएं शिव जी के गला का माला का प्रतीक बतवल गेल है। तो शिव जी के गला का गला का माला जो बताया गया वो किसके प्रतीक के रूप में दिखाया गया है? तो यह जो दिखाया गया वो यहाँ के कर्मचारी कॉलोनियों को, जो वहाँ पे कर्मचारी कॉलोनियां है उसको जो वो शिव जी के गले का माला के रूप में प्रतीक रूप में दिखाया गया है। संतोष कुमार महतो जी के जन्म ठाव बतावा। तो संतोष कुमार महतो जी के जन्म ठाव तो गांगजोरी बोकारो इसका जन्म ठाव है, इसको बारे में आपको पता है और पहले इसके बारे में चर्चा हम लोग कर चुके हैं। बैंगन पोड़ा कौन किताबें छपल है? तो यह ek mauni phool में छपी हुई कविता है। अगला सवाल है बैंगन पोड़ा कविता केकर लिखल लागे? तो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई यह कविता है। बैंगन पोड़ा कविता कौन किताबें से किताब से लेल गेल है? तो यह ek mauni phool से लिया गया कविता है। बैंगन पोड़ा के माने की हवय? तो बैंगन पोड़ा के माने यहाँ पे जो बताया गया है वो क्या बताया गया है? तो यहाँ पे बताया गया है बैंगन एक भरता और बैंगन के चोखा, है ना। तो ये दोनों के रूप में दिखाया गया बैंगन पोड़ा। अगला सवाल है कि बैंगन पोड़ा संग कभी कौन चीज खाए कहो हत? तो मूढ़ी, खजारी या भिंजाचार। तो यहाँ पे जो बातें किया गया है कभी यहाँ पे जो वो ये सभी चीजें यहाँ पे खाने के लिए बात करते हैं, है ना। बाकी की चीजें अगर पकौड़ी पकौड़ी अगर नहीं खाने का सलाह देते हैं, ये सब खाने से पेट गड़बड़ होता है। अगला सवाल है कि कवि के अनुसार कौन चीज खैले पेट गड़बड़ हबो है? तो चौप पकौड़ी, है ना, चौप पकौड़ी ये सब खैले तो गड़बड़ होबो है, पूरी तरकारी ये सब खैले तो पेट गड़बड़ होबो, इसीलिए ये सब कवि जो वो ना खायल कहथिन। अगला सवाल है कि बैंगन पोड़ा कौन कौन सामान मिलावल जा है? तो बैंगन पोड़ा में यहाँ पे सरसों तेल, मिर्चा, नून, ये सभी चीजें यहाँ पे जो वो मिलाया जाता है।
बैंगन भरता लेता रहे कौन टा गलत है तो यह तो पहला तो क्या है, यह पौष्टिक होता है, ताज़ा रहता है, सुस्वादी हवो है और यह कुपाच हवो है, तो ये गलत है। कुपाच मतलब क्या होता है कि जो पचने नहीं देता है, जबकि यह गलत है। यह जो होता है काफ़ी पाचक के रूप में काम करता है, यह वैसा कुछ भी नहीं होता है कि आपके खाने के बाद में इसको आपके पेट में गड़, कुछ गड़बड़ कर सकता है, वैसा कुछ भी नहीं होता है। अगला सवाल है कि बैंगन भरता कौन कौन गुण पावा है? तो बैंगन भरता में कौन गुण पावल जाए? तो बैंगन भरता में अगर गुण के बात कर जाए तो यहाँ पे क्या है कि सुस्वादी होता है पहला, यह पौष्टिक होता है और यह ताज़ा होता है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, है ना। ये सभी गुण इसमें पाए जाते हैं। कवि प्रयोग भेल उठान शब्द के माने यहाँ पे की है? तो उठान का अर्थ यहाँ पे जो बताया गया वो बताया गया है अंगना। अंगना जो होता है उसको उठान कहा जाता है, इस कविता में जो प्रयोग किया गया है। तो ऐसे कठिन शब्द के मायने भी आपको पूछे जा सकते हैं कि इसका अर्थ क्या होता है अगर देखा जाए तो, है ना। तो उसका भावार्थ भी आपको याद रखना। बैंगन भरता केकर प्रतीक है? तो बैंगन भरता जो यहाँ पे बताया गया है वो किसके प्रतीक के रूप में दिखाया गया है? तो झारखंड के सरल सहज पौष्टिक खान पान का प्रतीक बताया गया है। आत्मनिर्भर खान पान की जब चाहो तो अपन बारी से जाकर के तोड़ के ले आना और पका के चटनी बना ले, है ना। सुपाच्य या सुस्वादी बैंगन के प्रतीक के रूप में दिखावल गेल है। तो ये सभी रूप में जो वो यहाँ पे दिखावल गेल है बैंगन के भरता के, है ना। बैंगन पोड़ा केकर से बेस हबो है? तो बैंगन पोड़ा जो वो किससे बेस यहाँ पे बताया गया है? तो बोलते हैं कि बैंगन पोड़ा पोड़ा जो बतावल गेल है कि की करते जिलेबी और पेड़ा जब खाए है बैंगन पेड़ा, बैंगन पोड़ा। तो बैंगन पोड़ा यानी बैंगन का जो भरता बताया गया है वो लड्डू पेड़ा जलेबी ये सब से भी अच्छा बताया गया है, है ना। काहे कि इस सब से पेट गड़बड़ नहीं होता है, जबकि वो सब खाने से लड्डू पेड़ा जलेबी सब खाने से पेट गड़बड़ हो सकता है। ठीक उसी प्रकार से पकौड़ी चॉप पूड़ी तरकारी ये सब खाने के लिए कभी नहीं बोलते हैं, काहे कि ये सब खाने से पेट गड़बड़ होता है और शरीर में हानिकारक भी होता है, जबकि बैंगन पोड़ा से कोई तरह का शरीर में नुकसान नहीं होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि कवि जी के कौन ऐसा भोजन के बारे में मालूम न है? तो यहाँ पे इसका पूछा गया कि इसमें से कौन सा इसका सही आंसर हो जाएगा। तो याद रखेंगे यहाँ पे पूरी तरकारी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि हमें तोहर से नाय किछु मांगबो केकर लिखल कविता लगे? तो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। हमें तोहर से नाय किछु मांगबो कौन किताबें छपल है? तो ek mauni phool में यह छपी हुई कविता है। हमें तोहर से नाय किछु मांगबो कौन रकमे कविता लगे? यह किस प्रकार की कविता है? यह जो वो एक फिंगाठी किस्म की कविता है। अगला सवाल है कि हमें तोहर से नाय किछु मांगबो कौन समस्या पर आधारित है या किस समस्या पर आधारित जो वो कविता है? तो यह जो दिखाया गया इसमें से दहेज प्रथा समस्या को दिखा, दिखाया गया। जैसे नहीं बोलते कि हमें तोहर से ना किछु मांगबो, खाली हम घर बना दिए वहाँ पे दो सौ दो सौ बोरा सीमेंट और दस क्विंटल छड़ पहुंचा दियो। फिर बोलता है कि हमें तोहर से ना किछु मांगबो, बस एकदम खाली एगो फटफटिया दे दियो।
तो इधर मांग भी रहा है, इधर बोलता है कि हम कुछ ना, हमें तोहर से ना किसी मांगबो। तो वही यहाँ पे दिखाया गया। तो दहेज समस्या के ऊपर में यह दहेज प्रथा की समस्या के आधारित यह कविता जो वो लिखा गया है। अगला सवाल है कि समकंधी मतलब की, की होबो है? तो समकंधी के माने बतावा। तो यहाँ पे समकंधी का अर्थ क्या होता है? समान कंधा वाला, है ना, समान कंधे वाला का यहाँ पे जो वो बताया गया है समकंधी। अगला सवाल है कि फिएट कार कंपनी कौन देश के लागे? तो फिएट कार जो वो किस देश की कंपनी है? तो फिएट कार की अगर बात करें तो यह इटली की कंपनी है। किसकी कंपनी है, किस देश की कंपनी? तो इटली की कंपनी है। अगला सवाल है कि ईटा हकै कहाँ के न्याय के लिखवैया का नाम बतावा। तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। ईटा हकै कहाँ के न्याय कौन किताब से लेल गेल है? तो यह ek mauni phool से लिया हुआ कविता है। ek mauni phool किताबें कई गो कविता छपल है, तो कुल मिलाकर के इकतीस गो कविता छपी हुई है। ईटा हकै कहाँ के न्याय में कौन समस्या के राखल गेल है? तो ईटा हकै कहाँ के न्याय, इसमें किस समस्या को दिखाया गया है? तो दरअसल यहाँ पे बेटी के बियाह के बारे में यहाँ पे जो वो दिखाया गया है, ईटा हकै कहाँ के न्याय, है ना, बेटी के बियाह के बारे में यहाँ पे जो वो बताया गया है, है ना, उसी समस्या पर आधारित यह कविता है। अगला सवाल है कि ईटा हकै कहाँ के न्याय कौन भावे कविता लागे, यह किस भाव की कविता है? तो यह कविता जो वो फिंगाठी भाव के सामाजिक कविता के रूप में दिखाया गया है। अगला सवाल है कि ईटा हकै कहाँ के न्याय कौन शैली में लिखल गेल है? तो यहाँ पे इसको जो लिखा गया वो हाम शैली में लिखा गया, इस कविता को लिखा गया है। क्लियर हो गया। अगला सवाल है कि नीत गजगज काहे करे मोके कविता केकर लिखल लागे? तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। किस किताब में छपी हुई है? तो ek mauni phool में यह छपी हुई कविता है, ek mauni phool से लिया गया है। नीत गजगज, गजगज करे माने की हो? तो यानी गजगज करे मतलब कचकच करना, कोई भी काम में अड़चन लगाना, कोई भी चीज में मतलब उलझन करना, उसी को बोला जाता है नीत गजगज काहे करे मोके। मतलब नीत गजगज मतलब हो गया डेली कचकच काहे करता है हमारे साथ में, क्योंकि आपको पता है कि पति जब जाता है, ए, जब एक व्यक्ति जाता है अपने ससुराल में तो वही ससुराल में समझाता है अपने सास और जो भी जट सास वगैरह होता है उसको कहता है कि अपने बेटी को समझाइए कि आखिर में डेली हमारे साथ ये कचकच काहे करती है, है ना। तो नीत गजगज काहे करे मोके, इसका अर्थ हुआ कि डेली हमारे साथ में झगड़ा झंझट क्यों करती है, इसको समझा दीजिए, है ना। तो वही बातें यहाँ पे किया गया है। तो इसका अर्थ क्या होता है? कचकच करना या परेशान करना, है ना। तो याद रखेंगे कचकच, यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा सही। नीत गजगज काहे करे मोके कैसन कविता लागे, यह किस प्रकार की कविता है? तो बता दें कि इसमें से मुख्य रूप में सम-, ए, पारिवारिक समस्या के ऊपर में दर्शाया गया, एक पति पत्नी के समस्या के रूप में दिखाया गया है कि कैसे पत्नी जो वो नाराज होकर के अपने मायके चली जाती है, तो पति जब वहाँ पे वहाँ से लेकर के लाने के लिए आती है, ए, अपने पत्नी को लाने के लिए जब जाता है तो वहाँ पे ये सारी बातें जो वो बताता है।
अगला सवाल है कि कही सुनी बुझाए दिया ओके नीत गजगज काहे करे मोके। कि कही सुनी बुझाए दिया ओके, कि कह सुन करके बुझा देना अपनी बेटी को। यह कौन बोलता है? दामाद जो वो अपने सास से, जेठ सास से बोलता है। नीत गजगज काहे करे मोके, कि कह सुन करके उसको बुझा दीजिएगा कि डेली हमारे साथ में झगड़ा झंझट क्यों करती है, है ना। तो नीत गज, कही सुनी बुझाए दिया ओके, नीत गजगज काहे करे मोके। ई पाताएं ओके और मोके कारक शब्द यहाँ पे की लागल गेले। तो यहाँ पे किस कारक के रूप में दिखाया गया? तो इसको जो दिखाया गया वो कर्म कारक के रूप में दिखाया गया है, है ना, कर्म कारक के रूप में दिखाया गया है। ओके यानी बोला गया है उसको अपनी पत्नी के बारे में बोल रहा है, और मौके मतलब जो व्यक्ति है बोलता है कि मुझे, है ना, कि उसको समझा दीजिएगा क्यों परेशान कर रही है मुझे, और करती है डेली डेली झगड़ा झंझट करती है। अगला कविता है गधा के बाप कहे हतो। तो इससे यहाँ पे पहला सवाल बन सकता है कि गधा के बाप कहे हतो कविता केकर लिखल लागे? तो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। गधा के बाप कहे हतो कौन किताबें शामिल है? तो ek mauni phool में छपी हुई यह कविता है। नीत गजगज काहे करे मोके कौन भावे कविता लागे? तो नीत गजगज काहे करे मोके यह कौन भाव की कविता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पारिवारिक भाव के ऊपर में दिखाया गया है, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। कवि का अनुसार ई युग में बांची रहे खातिर की बात कहा है? तो यहाँ पे इस युग में अगर आपको बच करके रहना तो क्या कहने की सलाह दी जाती है? तो कहता है कि गधा के बाप दिन रात कहे हतो, कि जब आपके पास में संकट होता, आप जब परेशानी में होते हैं, तो वैसे समय में गधा को भी बाप कहना पड़ता है मजबूरी में। भवासिन के बहिन माने हतो, है ना, भवासिन के बहिन माने हतो और छगरी के गोड़े तेल दिए हतो। तो जब आपके पास में समस्या होता है तो उस समय से समस्या में आपको ये सभी कामें करना पड़ता है, ये सभी काम को करना पड़ता है। अगला सवाल है कि कवि समाज में की की विसंगति देखवल है? तो मर्द भय के ढेकी चाहते और जनी भय के लाठी धरे। तो पहला यहाँ पे समस्या जो बताया गया है, विसंगति जो दिखाया गया है समाज में, वो बोलता है कि पुरुष होकर के जो वो ढेकी में जो वो धान कूट रहा है, अपना जो चावल कूट रहा है, जो भी काम का, काम धाम कर रहा है, और स्त्री होकर के जो वो लाठी लेकर के मारपीट कर रही है। मान मर्यादा छोड़ देल मने के गुमान मने राख के राख के। तो मान मर्यादा जो होता था, एक दूसरे का मान सम्मान, वो भी धीरे धीरे जो वो कम होता जा रहा है। मने के गुमान मने राख के, मन में एक अपना अहंकार है, गुमान रख करके ये सब चीजें जो वो आज लोग कर रहे हैं। बरसाती बेंग से टरटर करे, कांधे छाता हाथे बेग लय घुरे। यानी बरसाती बेंग से टरटर करे, यानी जब समय होता है तो खूब कह सकते हैं कि बरसात नहीं होता है, देखते होंगे जो बरसाती बेंग होता है वो केवल बरसात में ही होगा, उसके बाद में फिर कहाँ गायब हो जाएगा कोई पता अता पता नहीं रहेगा। तो ठीक उसी प्रकार से ये सारी बातें यहाँ पे क्या बोलते हैं, कांधे छाता हाथे बेग लय घुरे। आजकल के कुछ मॉडर्न के नाम पर जो वो धीरे धीरे लोग जो वो अपने संस्कार को भूलते जा रहे हैं। तो ये सभी बातें यहाँ पे कवि जो वो इस समाज की विसंगतियों के रूप में दिखाया है।
अगला सवाल कि मने के बात मने राखी के, आंखें के लोर आंखें मानी के, काने सच बात सुनी के मुद्दा उलूप दिए हतो, ई पाता गोलिन कौन पाठे कहल गेले। तो गधा के बाप कहे हतो, यहाँ पे इस कविता में ही लिया गया है कि मने के बात मने राखी के, आंखें के लोर आंखी मानी के, कि मने के बात मने रखना, मन का बात जो वो मन में ही रखना पड़ेगा, आंख में लोर है तो उसी को आंख में ही आपको छुपा करके रखना पड़ेगा, और सच बात सुन करके भी आपको जो वो चुप रहना पड़ रहा है। आज की समस्या जो वो समाज में कुछ ऐसा ही दिख रहा है। तो इस यह कविता जो वो कौन सा कविता है, तो गधा के बाप कहे हतो इस कविता से लिया गया प्रसंग है। गधा के बाप कहे हतो पाठे कवि की सीख दे है। तो गधा के बाप कहे तो इस कविता में कवि क्या सीख देते हैं, तो सच बात सुन करके चुप रहे, चमचा की बातें हुंकार भरे, जो चमचा होता है उसका सपोर्ट करना पड़ेगा, नहीं तो आपको कहीं ना कहीं उलझा करके रख देगा। जैसन गुरु तैसन चेला बने, कि जिस तरह से गुरु है उसी तरह से चेला बन जाना पड़ेगा, तभी आपका जो आगे आप कर पाएंगे, नहीं तो किसी तरह से आपको उलझा करके इधर उधर फंसा करके लोग रख देंगे। तो आज की ये विसंगतियों के बारे में बताते हैं और कवि बोलते हैं कि अभी के समय में आपको ये सब चीज़ें करना पड़ेगा, तभी आप जो वो सही तरीके से अपने समाज में रह पाएंगे और अच्छे से अपना जीवन यापन भी कर पाएंगे। तो ये सभी बातें जो वो कवि जो वो सीख देते हैं इस कविता में। अगला सवाल है कि गधा के बाप कहे हतो में कौन कौन कहावत नियर प्रयोग भेल है। तो गधा के बाप कहे, है ना, यहाँ पे ये सभी बातें जो वो किया गया है। पहला। दूसरा के दिन रात के, दिन के रात कहे, अगर कोई दिन को रात बोल रहा है तो आप भी मान लीजिए कि हाँ सही हो सकता है कि दिन अभी अभी रात चल रहा है। जैसन गुरु तैसन चेला बने, कि जिस तरह से गुरु है जो बोल रहा है उसी प्रकार से आप भी उसी माहौल में ढल जाइए, यानी जिस तरह से माहौल है माहौल के हिसाब से आपको अभी वर्तमान में ढलना पड़ेगा, नहीं तो आप वहां पे देखेंगे कि दस आदमी एक तरफ है और आप एक अलग विचार रखिएगा तो आपको लोग जो वो नज़र में अब चढ़ा देंगे और किसी तरह से इधर उधर करके उलझा करके रख देंगे। तो ये सभी बातें जो वो यहाँ पे कवि जो वो कहते हैं, है ना। अगला सवाल है कि गधा के बाप कहे है तो कौन रकम कविता लगे, यह किस प्रकार की कविता है। तो यह कविता जो दिखाया गया वो एक फिंगाठी किस्म की कविता है, है ना। यह एक व्यंग व्यंग किया गया कविता है, है ना। तो फिंगाठी मतलब होता है व्यंग किया जाना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि गधा के बाप कहे हतो में कवि कर कौन चित्र झलका है। तो यहाँ पे कवि जो वो किस रूप में दिखाते हैं, तो यहाँ पे यथार्थवादी चित्र झलकता है। यथार्थवादी का अर्थ क्या होता है, वास्तविकता। यथार्थवादी को कहते हैं रियलिज्म। क्या बोलते हैं इसको, इसको रियलिज्म बोला जाता है, यानी जो वास्तविकता है। जबकि छायावादी जो होता है उसमें से काल्पनिक घटनाओं के बारे में चर्चा की जाती है, है ना। काल्पनिक घटनाओं की चर्चा जहां पे होता है तो उसको जो वो छायावादी कहा जाता है। जबकि जहां पे रियल यानी जो आपने आंखों देख करके, अब यहाँ पे गधा के बाप कहे तो यानी ये सभी समस्या आखिर में कभी देखें तभी तो बोल रहे कि समाज में ये सभी घटनाएं चल रही है, इसलिए ये सभी सलाह जो वो कवि यहाँ पे देते हैं। तो यह यथार्थवादी चित्रण के बारे में यहाँ पे दर्शा रहा है। अगला सवाल है चमचा कविता ये आपकी दसवीं कविता है। यहाँ से सवाल कैसे कैसे पूछे जा सकते हैं। तो चमचा कविता केकर लिखा लागे, तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई है। चमचा कविता कौन किताब से ले गए, तो ek mauni phool से लिया गया कविता है। चमचा बने ले कवि की की सीख दे ए, सीखे लागिन कहलत। तो अगर चमचा बनना, किसी के चमचा बनना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले बोलते हैं कि आपको पिंधना ओढ़ना सीखना पड़ेगा, यानी आपका रहन सहन पहनने पहनने के बारे में आपको समझना पड़ेगा। पिंधना ओढ़ना परिपाटी, बोली चाली और मुँह चाटी, यानी बोली चाली आपको सीखना पड़ेगा किसे एक दूसरे से बात करेंगे। और मुँह चाटी मतलब क्या है कि आपको नहीं बोलते कि मुंह में राम राम बगल में छुरी, यानी सामने आपको काफ़ी मीठी मीठी बातें बोल लेना है, बाकी बाकी बाद में जो करना है वो तो करते ही है। तो चमचा अगर बनना है तो ये सब चीज़ें सीखना पड़ेगा, तभी आप चमचा बढ़िया से बन पाएंगे। आँख के मिटकानी और मोछे के सानी मुँह के बिचकानी, यानी आंख के मिटकानी समय समय पर इशारा भी आपको समझना पड़ेगा, है ना, कि कौन क्या व्यक्ति बोल रहा है, उसके इशारा के हिसाब से काम करना पड़ेगा। मोछक सानी यानी थोड़ा सा आपको रुबाब भी दिखाना पड़ेगा। और मुँह के बिचकानी यानी समय समय पर आपको जो वो एक दूसरे का चापलूसी भी करना पड़ेगा, तभी तो आप ए, चमचा बन करके रह पाइएगा। गुड़ सानल बानी, गुड़ सानल बानी मतलब मीठी मीठी बातें भी करना पड़ेगा सामने वाले के साथ में। हाथ उलारेक भंगी आर चेगरानी, हाथ उलारेक यानी बातचीत करने के समय में कैसे एक दूसरे से बात करें, कैसे एक दूसरे को अपने ओर आकर्षित करें, ये सभी गुण विकसित करना पड़ेगा अपने आप में, तभी आप एक अच्छे चमचा बन पाएंगे, है ना। तो वही बोलते हैं कि कवि बोलते हैं कि अगर आपको चमचा बनना तो ये सभी गुण आपको पहले विकसित करना पड़ेगा, तभी आप एक अच्छा चमचा भी बन पाइएगा। तो समय कह सकते हैं कि अभी के समय में हर तरह में कंपटीशन तो हर जगह है, है ना। तो ये सभी चीज़ें यहाँ पे बातें जो वो किया गया है कवि के द्वारा। अगला सवाल है कि चमचा से एक चमचा के की राखे सलाह सलाह देल हत, तो बड़ा बड़ा चूल, मोछ, दाढ़ी, ये सभी बातें यहाँ पे किया गया है, कवि बोलते हैं। चमचा के की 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 भूले कहल हत, तो यहाँ पे पहला तो क्या है कि बाप आजक रास्ता, अगर चमचा बनना है तो पहला तो बाप आजक जो रास्ता है वो सब भूलना पड़ेगा, यानी जो इंसाफ वाला जीवन चल रहा था वो सब चीज भूलना पड़ेगा। रिश्ता नाता यह सब भूलना पड़ेगा, तभी आप एक अच्छा अच्छा से सब कर पाइएगा, है ना। तो यहाँ पे ये सभी चीजें यहाँ पे जो वो बोला गया कि अगर आपको ये सब चीजें काम करना है तो पहले तो बाप आजक जो रास्ता है वो सब चीज को भूल जाना पड़ेगा, तभी आप क्या है कि एक अच्छा चमचा के रूप में काम कर पाएंगे, है ना। क्या कि सामने ये देखने लगेगा कि कौन क्या है, रिश्ता निभाने लगेगा, तो आप ये सब नहीं कर पाइएगा। एकर में लागतो नाय पूंजी, खैबे रोज मांस मछली आर भूंजी। ई पाता कौन पाठ से आयल है, तो यह चमचा कविता से लिया गया है। बोलते हैं कि एकर में लागतो नाय पूंजी, अब चमचा बनने के लिए थोड़े मान लीजिए कोई किसी का चमचा बनना है तो थोड़े वहां पे पूंजी लगता है। और खैबे रोज मांस मछली और भूंजी, यहाँ पे आपको खाने पीने में कोई तरह का दिक्कत नहीं है, खाना पीना एकदम पूरा बढ़िया से है, किसी तरह से कोई पूंजी भी नहीं लग रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चमचा कविता से यह लिया गया पंक्ति है।
मालिकेक जखन हतै सेटिस्फैक्शन, धाँय धाँय पैबे प्रमोशन, करिहा उनकर प्रोटेक्शन, देखे है तो एडमिनिस्ट्रेशन। ई कौन कविता पंक्ति लागे? तो यह चमचा कविता जो वो उसी से लिया गया यह पंक्ति है। बोलते हैं कि मालिक जखन हतै सेटिस्फेक्शन, कि मान लीजिए मालिक आप हमेशा चमचागिरी कर रहे हैं, तो जिस समय मालिक जो वो सेटिस्फाई हो जाएगा यानी आपसे खुश हो जाएगा, धाए धाए पैबे प्रमोशन, हो सकता है कि आपका प्रमोशन भी हो जाएगा। पहले आपको मान लेते हैं चपरासी लेवल पे रखा था, बाद में आपको हो सकता है अकाउंटेंट लेवल पे मिल जाएगा, अकाउंटेंट बना दिया जाएगा। करिया उनकर प्रोटेक्शन यानी उसका जो वो देखभाल कर अगर करिएगा तो देखे हा तो एडमिनिस्ट्रेशन होकर सब एडमिनिस्ट्रेशन मतलब जो भी विधि व्यवस्था है वो सब चीज़ें आपको देखना पड़ेगा, तब ये सब चीज़ें फायदा आपको समय समय पर होगा, है ना। तो यह किस कविता से लिया गया है? तो यह चमचा कविता से लिया गया ये पंक्ति है। अगला सवाल है कि चमचा भंडार भरे के बारे में कवि की कहलत? तो बोलते हैं कि मालिक ऑफिसर व मिनिस्टर रहले पैभे बड़ो बड़ो ऑर्डर, कि अगर मालिक ऑफिसर व मिनिस्टर के चमचा रहिएगा तो रहले पैभे बड़ा बड़ा ऑर्डर, पहले तो बड़ा बड़ा ऑर्डर मिलेगा। नेता सबके थैली दिए के भार और राशन पानी के ऑर्डर। पहला तो नेता सबके थैली दिए के भार, थैली मतलब समझ रहे हैं ना, हाँ, झोला भर भर करके देने का ये सब आपको भार मिलेगा। और राशन पानी का ऑर्डर, राशन पानी का ऑर्डर भी मिलेगा। पहले भरभे आपन भंडार तकर पर पूरन करभे ऑर्डर, कि पहले तो अपना भंडार भरिएगा, कि पहले देख लेते हैं अपना भर जो है वो समेट कर रख लो, उसके बाद में दूसरे का भंडार भरा जाएगा, है ना, और ऑर्डर को पूरा किया जाएगा। पहला तो अपना भंडार भरो। तो ये सभी बातें यहाँ पे जो वो कवि बोलते हैं। अगला सवाल है कि चमचा के की की फायदा हवो है? तो चमचा को फायदा क्या होता है? तो पहला तो ये होता है कि ऊंचा स्टेटस हवो है, स्टेटस थोड़ा सा बढ़ जाता है चमचा सबका। बोड़ बोड़ लोग संग नाता हवो है, माने बड़े बड़े लोगों के साथ में उठना बैठना होता है। और घरे लोग एक तांता लागल रहो, एक, एक आदमी गया दूसरा आदमी आ जाएगा कि मेरा भी थोड़ा नेताजी से काम करवा दीजिए, ताकि बीच में तो दलाल दलाल चमचा बेलचा सबका यही सबका तो अभी का जमाना ही है। तो ऐसे में जो वो इनके यहाँ पे लोगों का आना जाना लगा हुआ रहता है कि मेरा भी थोड़ा मंत्री जी से नेताजी से थोड़ा बात करवा दीजिए, मिनिस्टर साहब से। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे चमचा का ये जो फायदा होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला सवाल है कि हतो घरे लखी देवी बास, जदियो सरस्वती हता हताश, कि अगर आप नहीं भी पढ़े लिखे हैं ना तो भी लक्ष्मी आप, आपसे नाखुश नहीं होंगे। इसीलिए नेता सब देखिएगा पढ़ल लिखल नहीं है, लेकिन फिर भी उसके घर में खूब धन संपत्ति है, कोई संपत्ति कमी नहीं है। कारण क्या है? भले पढ़ल लिखल मतलब सर, भले सरस्वती माँ नाखुश है उनसे, लेकिन लक्ष्मी माँ पूरा खुश हैं, कहा कि लक्ष्मी जी उनके यहाँ पे वास करता है। भले पढ़ल लिखल नहीं है लेकिन धन का संपत्ति का कोई कमी नहीं होता है। तो यह बातें जो वो ये बातें ककर लस्तंगाएं कहल गया है, यह बात जो वो किसके आधार पे बोला गया है, है ना, किसके आधार पे बोला गया है? तो यह चमचा सबके आधार पे यह बातें जो वो किया गया है।
अगला कविता है पढ़वैया छुआ सबके। पढ़वैया छुआ सबके कविता केकर लिखल लागे? तो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। पढ़वैया छुआ सबके कौन भावे कविता लागे? तो यह कविता जो वो किस भाव की कविता? तो यह उपदेशात्मक भाव की कविता है। अगला सवाल है कि time and tide wait for none, बुद्धिमान के बलवान अटकवे पारे न, है ना। Time and tide wait for none यानी इसका अर्थ क्या होता है? बुद्धिमान लोग के बलवान अटकवे पारे न। ये पंक्ति कौन कविता से लियल गया है? तो यह पंक्ति जो लिया गया है वो पढ़वैया छुआ सब के यहाँ से लिया गया पंक्ति है। बोलता है कि time and tide wait for none यानी बुद्धिमान को बलवान व्यक्ति अटकावे यानी रोक नहीं पाएगा। कितनों भी बलवान व्यक्ति है लेकिन बुद्धिमान व्यक्ति को हरा नहीं पाता है। कारण क्या है? क्योंकि वो बुद्धिमान है, वो बुद्धि से काम करता है, ताकत से नहीं। अगला सवाल है कि जीवन एक उद्देश्य करा यह समय निर्णय भविष्य उज्जवल खातिर ना करिह भय, ई पाता कौन पाठ से लेल गेल है? तो यह पढ़वैया छुआ सब से, है ना, पढ़वैया छुआ सब के यह पंक्ति कविता से लिया गया है। अगला सवाल है हमनी परिपाटी, हमनी सभिन खोरठा भाषी हकिए छोटो खाटो चासी, हिया एकर माने की है? तो यहाँ पे जो बताया गया है कि हमने सभी खोरठा भाषी, कि हम लोग सभी जो वो खोरठा बोलने वाले लोग हैं, हकिए छोटो खाटो चासी, कि हम लोग छोटा मोटा किसान हैं, है ना। तो यह बातें जो लिया गया है वो किससे लिया गया, इसका अर्थ क्या है? तो चास शहर कर वासी, है ना, खेती बाड़ी का यहाँ पे जो बातें जो वो किया गया है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है कि हमने परिपाटी कविताएं की बतवल गेल है? तो हमने परिपाटी कविता में क्या बताया गया है? धोती साड़ी मारकनी पिंधे, मार पानी साग महुआ डूमर खाए, साधारण वेशभूषा और गाछे टूसा खाए, ये सभी बातें जो वो यहाँ पे बोला गया कि यही हम लोगों की परिपाटी है। साधारण जीवन यानी सादा जीवन, उच्च विचार, सिंपली हम लोग को रहने के लिए हम लोग सीखे हुए हैं, तो वही बातें यहाँ पे किया गया है। अगला सवाल है कि बाप आजक बढ़वा हला सम्मान, ई पंक्तियां आजक माने की है? तो आजक मतलब होता है, है ना, आजा या दादा, दादा बोल सकते हैं, है ना, दादा दा, दादा जो होता है उसी को आजा बोला जाता है। अगला सवाल है कि कैसे दिए पारब बोरे के दाम मोटरसाइकिल आर टीवी के दान, ई पंक्तियां कौन परिपाटी की बात कहल गेल है? तो यहाँ पे तिलक दहेज में जो बातें किया गया कि कैसे दिए पारब बोरे का दाम, यानी बर का दाम, यानी दूल्हे का जो वो दाम है वो कैसे दे पाएंगे, तो यहाँ पे जो बातें जो वो किया गया है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी तीनों इसका सही आंसर हो जाएगा। तिलक दहेज कर सच रूप बतावल गेल है, समाजे पसरल द-, तिलक दहेज के समस्या के बारे में बात किया गया है, और एगो बेटी के बाप के व्यथा यहाँ पे बताया गया है। अगला सवाल है कि बेटी के दामे बापे के जमीने रहल हाथ, दू चार बछर हमें अनाथ, सभिन कहाटा कहता ईटा ना है भालो काम, पहले मौका बढ़वा है बोरे के दाम। ये कविताएं पंक्ति कौन पाठ से लेल गेले? तो यह ब-, पंक्ति जो लिया गया है वो कहाँ से लिया गया? तो हामनिक परिपाटी से लिया गया पंक्ति है, है ना। तो हामनिक परिपाटी से यह पंक्ति जो वो लिया गया, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
अगला सवाल है कि ठीक करा सभिन आपन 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 मति, ना बढ़ावा सामाजिक दुर्गति, मांगब ऐसन चलावा जन अभियान, जैसे बाँचा बाँचे सबके सम्मान। ये पंक्ति गुला कौन पाठ से आयल है? तो यह पंक्ति जो वो हामनिक परिपाटी से लियल गेल है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला सवाल है कि हामनिक परिपाटी कौन भावे कविता लागे? तो हामनिक परिपाटी जो वो यह आदर्शवादी विचार भाव का यह कविता है। हामनिक परिपाटी कविताएं कैसन जन अभियान चलवे के बात कहल गेल है? तो यहाँ पे जो बातें किया गया है वो सामाजिक लोग आपन मति ठीक करे के बात करल गेल है। तिलक दहेज एगो सामाजिक कोढ़ लागे और हामनिक परिपाटी हामनिक आपन परिपाटी भुलाए गेल। ये सभी बातें यहाँ पे जो वो किया गया है। अगला सवाल है कि हामनिक परिपाटी कविता केकर लिखल लागे? तो यह कविता जो वो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। हामनिक परिपाटी कौन किताब से लेल गेल है? तो यह ek mauni phool से लिया गया कविता है। अगला कविता है दलाल। दलाल कविता केकर लिखल लगे? तो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। दलाल कहाँ कहाँ पावल जाए? तो घर बाहर, हाटे बाटे, टाड़े टिकुरे, स्कूलें कॉलेजें, मरघटूं, ये सब जगह जो वो दलाल पावल जाए, है ना। तो दलाल सब जगह पावल जाए, घर में, बाहर में, हाट हाट यानी बाजार में, ये टाणे टिकुरे, स्कूल कॉलेज, मरघटूं, सब जगह जो वो दलाल पाया जाता है। कवि दलाल के की कहल हत? तो समाजे खटमल रूपे कहल गेल है ना, समाज के खून चूसे वाला, है ना, तो ओकरे कहल गेल है, समाज के खटमल रूपे कहल हथिन दलाल के। दलाल भेला समाजे खटमल, पिंधना ओढ़ना बिछौना मलमल, इनखा घरे नाना रकम संवल, लेप लेप नेहाली दरी कालीन कंबल। ये कविताएं पाता है कौन कविता से लेल गेले? तो यह पंक्ति जो वो दलाल कविता से लिया गया पंक्ति है। अगला सवाल है कि कतनो धन रहते कच कच, इनखा जूता करे चमचम, बाप बेटा जनी मरद कसकल, कतनो भेल भेल हैं नाय थल। ये पाताएं माध्यम में कवि दलाल घरे कौन स्थिति के वर्णन करल हत कि कितनो भले एक दलाल के घर में कितनो धन संपत्ति हो जाता है, लेकिन उसके घर में शांति कभी नहीं रहता है, है ना। क्यों? क्योंकि वो कहीं ना कहीं किसी दूसरे का हक को मार करके वो धन जो वो संपत्ति की अर्जित जो वो कर करके रखता है। यही कारण है कि उसके बारे में उसके घर का अशांति, कलकल मतलब होता है अशांति, है ना, तो इसके बारे में यहाँ पे जो बातें किया गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा घरे कलकल यानी घर की अशांति। अगला सवाल है कि लंबा टीका और मधुर बानी, दगाबाजे सभे निशानी, ये ये पाताएं दलाले कौन गुण कर देखावल गेले? तो यहाँ पे पाखंड दिखावटी रूप या बनावटी रूप के दिखावल गेले, ऊपरी भेष के दिखावल गेले। तो ये सभी बातें यहाँ पे जो वो किया गया है कि दलाल का ये सभी पहचान है, है ना, कि दिखावा तो वो बड़ा बड़ा करेंगे लेकिन अंदर से वो बड़े ही खराब लोग होते हैं। अगला सवाल है कि दलाल केकरा हड़प जा है? तो दलाल जो वो सरकारी कमेटी, कोऑपरेटिव रूप, सरकारी जो भी प्लान होता है, ये सभी को जो वो हड़प लेता है दलाल सब, है ना। अगला सवाल है कि परिहा ना भाई दलाले फेरा, ना तो हवे दिशा हारा।
ई पाताएं कवि की कहे खोजहत कि कोई भी व्यक्ति जो वो दलाल के चक्कर में नहीं पड़िएगा, नहीं तो भय जीवे दिशाहारा, यानी कहीं के नहीं रहिएगा, न घर के न घाट के, वो कहीं के नहीं छोड़ेंगे, पूरा बर्बाद करके छोड़ेंगे, इसलिए दलाल के चक्कर में नहीं पड़िए। तो यहाँ पे पंक्ति, ई पंक्ति में कवि की कहे खोजहत कि दलाल कर फेराएं ना पड़े चाहिए, यही बातें यहाँ पे जो वो कवि समझाने का प्रयास कर रहे हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि रिझाए बुझाए समझे बुझी करिया काज, जैसे बाँचे लोक लाज, आंखें लोके दिहा नाय बाली, बचवे पारबथु नाय माय काली। ई पांता कौन कविता से लेल गेल है? तो यह पंक्ति जो वो दलाल कविता से लिया गया है कि रिझाए बुझाए समझी बुझी करिया काज, कि समझा बुझा करके और तरीके से काम करिएगा, जैसे बाँचे लोक लाज, जैसे अपना इज्जत भी बच सके, लोक लाज भी थोड़ा सा बचा करके अपना रखना। आंखें दिहा लोके नाय बाली, बाली मतलब यहाँ पे होता है धूरा, कि किसी के आंख में धूरा नहीं देना है, मतलब किसी को धोखा नहीं देना, किसी को सता करके किसी के ऊपर में अत्याचार और उसके ऊपर में शोषण नहीं करना है, नहीं तो फिर आपको काफी ज्यादा परेशान हो सकता है। बचवे नाय पारबथुन माय काली, है ना, कि फिर ऊपर वाला आपको कभी माफ नहीं करेगा। अगला सवाल है कि दलाल कविता कौन रकम में कविता लागे? तो यह जो वो एक किस प्रकार की कविता है? दलाल कविता जो है एक उपदेशात्मक रूप में दिखाया गया कविता है। अगला सवाल है दुनिया पलटलो पूर्णाचार कविता केकर लिखा लागे? तो संतोष कुमार महतो जी की कविता है दुनिया पलटलो पूर्णाचार। तो यहाँ पे पूर्णाचार कर माने की हबो है? तो पूर्णाचार मतलब पुरानी रीति रिवाज, है ना, जो पुराना रीति रिवाज था वो सब चीजें बदल चुकी है। सगरे के बदल भेले गाड़ी, हिया सगर माने की हबो? तो सग, सगर मतलब होता है बैलगाड़ी, जो बरद बरद गाड़ी या बैलगाड़ी जो होता है ना उसी को बोला गया है सगर गाड़ी, है ना। तो सगरे के बदल भेले गाड़ी, हिया सगर गाड़ी मतलब होता है बैलगाड़ी। अगला सवाल है कि गांव गुला हवा है शहर, दलाल बने भांगी कोठा घर। हिया गुला माने की है? तो गुला मतलब होता है बहुवचन बनाने का प्रत्यय के रूप में यहाँ पे बातें जो वो किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है दलाल बने भांगी कोठा घर में भांगी माने की हो? तो भांगी मतलब होता है तोड़ देना, भंग मतलब भांग मतलब तोड़ देना होता है, तोड़ना या बर्बाद, बर्बाद करना। अगला कविता है टीवी प्रचार। टीवी प्रचार कविता केकर लिखल लागे? तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। टीवी प्रचार कौन किताब से लेल गेले? तो ek mauni phool से यह लिया गया कविता है। कवि के अनुसार कौन समय से टीवी प्रचार बेसी भेल? तो राजीव, राजीव गांधी के शासनकाल से जो वो टीवी का प्रचार जो वो बेसी ज्यादा हो गया। टीवी से कौन निशा बेसी बढ़ल? तो टीवी से जो वो सीरियल देखे के निशा जो वो बड़ी बढ़ गेल, है ना। तो टीवी देखे, टीवी से सीरियल देखे के निशा जो वो बढ़ गेल सब में।
टीवी देखे में मगन से केकर की छूटल? तो टीवी देखे के मगन इतना भय गलथिन कि कन्या के बियाह के लगन छूट गेलै, मंत्री के शपथ ग्रहण छूट गेल और रेल यात्री के रेल छूट गेल। तो ये सभे जे, जे वो टीवी के देखे में मगन आदमी के चलते छूट गए। तो इतना टीवी देखे में मगन हो गलथिन कि कन्या के बियाह के लगन छूट गेल, फिर दोसर लगन में शादी करे भले, मंत्री के शपथ ग्रहण छूट गेल, फिर दोसर विधि विधान से फिर दोसर बार जो वो मंत्री जी समझा बुझा करके दोसर टाइम में फिर शपथ ग्रहण करलथिन। और रेल यात्री के रेल छूट गए, फिर दोसर ट्रेन से गलथिन। तो इतना टीवी के निशा हो जे बढ़ गए। और अभी ये टीवी के जगह पे मोबाइल आ गए, ठीक ना, ठीक वैसने अभी हो कते घर में खाना जर जाए है मोबाइल के चलते। अगला सवाल है कि टीवी निशा से बाढ़ल से छुआ की भूलला? तो पहला तो वो टीवी के प्रचार से, टीवी आने से जो सबसे ज़्यादा जो हुआ, उनके जीवन का दशा जो वो पूरा बिगड़ गया, है ना, उनका जीवन का दशा जो वो पूरा जो वो बदल बदल गया। अगला सवाल है कि एखन, अगला कविता है एखन तीन हाड़ी पानी एगो हाड़ी नाय भरे। मतलब पहले एक माता पिता जो वो कितने बच्चों को पढ़ा लिखा करके पाल पोस करके खिला पिला लेते थे, लेकिन आज जो वो तीन बच्चे मिल करके एक माता पिता को नहीं खिला पाते। तो वही बोलते हैं कि एखन तीन हाड़ी पानी एगो हाड़ी नाय भरे। चलिए आगे आते हैं, देखते हैं कैसा कैसा प्रश्न यहाँ से बन सकता है। तो एखन तीन हाड़ी पानी एगो हाड़ी नाय भरे, कवि ककर लिखल कविता लागे? तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। तीन हाड़ी पानी एगो हाड़ी नाय भरे की लागे? तो यह जो वो एक प्रकार से अगर देखा जाए तो यह एक क्या है, तो यह एक हियाली है, यानी एक बुझवल भी है, है ना। कई बार यहाँ से यहाँ से पूछा भी जाता है सर, एक पहेली भी है, है ना, कि तीन हाड़ी पानी एगो हाड़ी नाय भरे। आम पाकले मीठा और मानुस पाकले तीता, ई की लागे? तो जिस प्रकार से आम पकने के बाद में मीठा लगता है, ठीक उसी प्रकार से मानुस जैसे जैसे मनुष्य का उम्र बढ़ता जाता है, बूढ़ा होते जाता है, वह जो वो ए, तीता लगने लगता है, यानी खराब लगने लगता है। तो वही बोलते हैं कि आम पाकले मीठा और मानुस पाकले तीता। तो यह की लगे? तो यह अगर बात करें तो यह जो वो एक कहावत है, यानी लोकोक्ति है। तो यह क्या है? तो यह मुख्य रूप में क्या है कि एक कहावत है, यानी लोकोक्ति है। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है कि पेट बिगाड़े मूढ़ी और घर बिगाड़े बूढ़ी, ई की लगे? तो पेट बिगाड़े मूढ़ी और घर बिगाड़े बूढ़ी, यानी पेट जो वो बिगाड़ता है मूढ़ी, जब मूढ़ी खाइएगा तो पेट बिगड़ जाएगा। ठीक उसी प्रकार से जब घर आपका बिगड़ेगा तो बोला जाता है कि घर बिगाड़े बूढ़ी, है ना। तो यहाँ पे हो जाएगा बूढ़ी, है ना। तो कि पेट बिगाड़े मूढ़ी और घर बिगाड़े बूढ़ी, कि घर जो बिगाड़ने में हाथ होता है वो बूढ़ी का हाथ होता है और पेट बिगाड़ने में हाथ होता है मूढ़ी का। तो यह क्या है विशेष रूप से? तो यह जो वो एक कहावत है।
अगला सवाल है कि ई कविता के लतारे प्रसंग की लागे। तो इस कविता में मुख्य रूप में बताया गया कि माए बाप बड़ी आशा से बाल बच्चा पोसा हत मगुर बेटा ना पोसे पा रहा। तो यह कविता जो वो मुख्य रूप में इसके बारे में बताया गया है। अगला सवाल है कि हियाली केकरा कहल जाए। तो हियाली जो वो सरल पहेली के कहल जाए, जबकि कठिन पहेली के फांकी कहल जाए। कठिन पहेली के फांकी कहल जाए, जबकि आसान पहेली के हियाली कहल जाए। ठीक है, ए, मुहावरा के आहना कहल जाए, मुहावरा के आहना कहल जाए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि खाटी खाटी मानुस कर लो तीन बेटा खटी, है ना, खटी मानुस कर लो तीन बेटा, कहा हियो हमर ऊपर एखन बीत रहल है जेटा। कि खटी मानुस कर लो तीन बेटा, कि खट कमा करके हमने तीन बेटा तीन बेटा किए, कहा हियो हमर ऊपर एखन बीत रहल है जेटा। कि हम बता रहे हैं कि जो आज हमारे पास जो वो बीत रहा है उसके बारे में आज हम अभी हम बता रहे हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यह कविता जो लिया गया वो पंक्ति किससे लिया गया? एखन तीन हाड़ी पानी एगो हाड़ी नाय भरे। अगला सवाल है कि खाटी खूटी मानुस कर लो तीन बेटा, एकर में खाटी खूटी कर माने किए हुए तो यानी खट कमा करके, है ना। अगला सवाल है कि मानुस पाकले तीता में पाकले कर माने किए हुए तो यानी बूढ़ा बुढ़ारी, जब बूढ़ेले तो मानुस पाकले तीता, यानी जैसे जैसे मनुष्य वो बूढ़ा होने लगता है तो वह जो वो खराब होने लगता है। मानुस पाकले तीता कर भाव की है, तो मानुस पाकले तीता कर माने की हुए तो बूढ़ा पहर मानुस जो वो तीता हबत, है ना, मानुस बूढ़ेले बिगौना है वो है और बूढ़ा बूढ़ी बूढ़ा बूढ़ी के नाय माना है। तो ये सभी बातें यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला कविता है जे रक्षक से भक्षक। तो जे रक्षक से भक्षक केकर लिखल कविता लागे तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। जे रक्षक से भक्षक कविता कौन किताब से लेल गया है तो यह ek mauni phool से लिया गया कविता है। अगला सवाल है कि ढोले भरी लेगलथिन बाराती, ढोले भरे भरी लेगथिन बूढ़ा के बाराती, ये कहावत की भाव दे है, यानी बूढ़ा लोग जो है वो बड़ी ज्ञानी होबथिन, इसीलिए बूढ़ा सबके ढोल में भर के जब बाराती पहले जालथिन तो बूढ़ा सबके ढोल में भर के ले जालथिन, है ना। तो एक आंसर भऽ जेतै ऑप्शन ए। अगला सवाल है कि घोराने बैंगन खाए दिन मांझे ई बतेक समानार्थी छांटा, यानी घोराने खाए मतलब क्या है कि घोराने खेती खाए, नहीं बोलते कि जे अब घोरान बैंगन रोपल है और घोरान पूरा घोरल है लेकिन फिर भी चोरी भई जा रहे, अब के कह कह देथिन कि घोराने खाए गलो बैंगन, तो ऐसा हो होवे पारे, तो वही बोलते हैं कि घोराने बैंगन खाए दिन मांझे, यानी यह बातें जो वो किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा घोराने खेती खाए। अगला सवाल है कि जे रक्षक से भक्षक की बात के ऊपर सही उत्तर छांटा, तो यह बिल्कुल सही, सही झूठ है, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला कविता है मर्दानी। मर्दानी कविता केकर लिखा लगे तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। कारदानी माने किया हुए तो आपन करल काम के कारदानी कहल जाए।
करदानी बिना मर्दानी एकर सही माने की हबो, यानी बेकार, है ना। कि कह सकते हैं कि करदानी बिना मर्दानी, जो, जो अपने स्वयं का काम नहीं करता उसमें कैसा मर्दानगी, है ना। तो वही बोलते हैं कि जब अपना खुद कुछ काम ही नहीं करता तो वो फिर मर्दानी बेकार है, यानी कह सकते हैं कि पुरुष के घर में जन्म लेना फिर बेकार है जब आप अपना, अपना काम जो वो स्वयं नहीं करने तो, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा बेकार। अगला सवाल है कि बिना गा, गांध बिना फूल और गाछ बिना मूल, तैसन मर्दानी के बिना फुटानी, एकर से चिन्हाय नाय मर्दानी, है ना। ये कौन कविता का डांडी लगे या किस कविता से लिया गया है? तो अगर बात करें तो यह कविता जो लिया गया वो मर्दानी से लिया गया है। बोलते हैं कि गांध, ए, गांध बिना फूल और गाछ बिना मूल, है ना। जिस प्रकार से बिना जड़ का पेड़ बेकार लगता है, जिन, जिस प्रकार से बिना गंध के बिना फूल बेकार लगता है, ठीक उसी प्रकार से बोलते हैं कि तैसन मर्दानी के बिना फुटानी और एकर से चिन्हाए नाय मर्दानी, कि मर्दानी बिना फुटानी यानी बिना कुछ कमाए धमाए, बिना कुछ काम दिए दे, सिर्फ आप फुटानी कर रहे हैं तो वो भी बेकार है। तो एकर से ना चिन्ह, चिन्हाए ना मर्दानी, इससे जो वो किसी की मर्दानी नहीं चिन्हाता है, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, या चिन्ह मर्दानी कविता से लिया गया पंक्ति है। दादा भरोसे कतारिक चास बेकार कीना करे है आस, कि दादा भरोसे कतारिक चास, कि दूसरे के भरोसे आप बेकार में आशा कर, करके बैठे हुए हैं, है ना। अपना काम जो वो स्वयं करने का कोशिश करें, अपना काम अगर करना है तो शुरुआत कर दें खुद से, अपने से ही, है ना। तो यह क्या है, यह एक लोकोक्ति है, है ना, यह एक लोकोक्ति है। अगला सवाल है कि परेक अर्जन ना कर फुटानी, कि दूसरे की कमाई में क्या फुटानी, है ना। अगर करना है फुटानी तो अपने के अर्जन पे करें। तो यह क्या है, यह एक लोकोक्ति है। करदानी के बिना मर्दानी के सही माने किए हुए, तो मानुषिक पहचान जो वो ओकर काम से है, है ना, मनुष्य का पहचान जो वो उसके काम से होता है। अगला सवाल है कि मानुष खातिर सबले बेस केकरा कहल जा है, सही उत्तर छांटा। तो जो अपने नाम से अपना नाम कमाता है ना, आपन नामे नाम, जो अपने करके जो नाम कमाता है उसको जो वो मानुष खातिर सबसे अच्छा जो बताया गया वो यही बताया गया कि अगर आप अपना खुद से करके अगर आप नाम कमाते हैं तो वो है, नहीं तो पिता के कमाई पर तो हर कोई हर कोई कह सकते हैं कि रो, रोब दिखाता है, लेकिन आपने खुद की कमाई पे अगर आपने किसी चीज़ को बनाया है तो वो ज़्यादा महत्व होता है। अगला सवाल है कि मर्दानी कौन रकम संज्ञा लगे, तो यह जो वो भाववाचक संज्ञा है। अगली कविता हमें जे लागो घर भतुआ, है ना, हमें जे लागो घर भतुआ कविता केकर लिखल लागे, तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। घर भतुआ कर माने किए हुए तो जो पेटे भाते काम करने वाला होता है, है ना, गोरखिया जो लोग होता है जो घर में काम धाम करने वाला, तो जो खाना पीना मिलता है उसको बहुत ज़्यादा पैसा कौड़ी नहीं मिलता है, है ना। जो काम धाम करने वाला होता है, छागरी चराने वाला गोरखिया होता है, पेट भाते काम करने वाला, यानी केवल उसको मजदूरी के एवज में उसको केवल खाना पीना का जो वो मिल जाता है, ज़्यादा मजदूरी नहीं मिलता उसको, उसी को बोला जाता है घर भतुआ। अगला कविता है सरस्वती माएक घरे। सरस्वती माएक घरे कविता ककर लिखल लागे? तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। सरस्वती माएक घरे कविता का मूल विषय वस्तु की है? तो आप कवि आपन स्कूल के बारे में लिखे कोई करल है, आपन नाम कर पैंत पहिल अक्षर के कविता लिखे के बात करल गेल है। और कवि कवि संतोष कुमार महतो सहायक प्रधानाध्यापक दधानी हाई स्कूल चंद्रपुरा है। तो ये सभी बातें जो वो इस कविता में दिखाया गया है, है ना। सरस्वती माएक घरें, सरस्वती माएक घरें दरअसल यह अपने स्कूल के बारे में यह कवि जो वो लिखे हुए इस कविता में। और इस कविता का हर एक पंक्ति का पहला जो अक्षर है वो पूरा अपना जो एक एड्रेस है उसी एड्रेस को वहाँ पे दिखाया गया है। जब आप इस कविता को पढ़ेंगे थ्योरी सेक्शन में हम लोगों ने सब कुछ अच्छे से डिटेल में पढ़ रखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पे। अगला कविता है वो है पपीता खेती। पपीता खेती ककर लिखल कविता लागे? तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। संतोष भाव है दिन रात मने मने, सरकार दिए पारतो नाय नौकरी जने जने, जोहार करी कहा हियो सब सज्जने, चास वास मने देहाक सब जने। कि संतोष भाव है कि संतोष कुमार महतो अपने मन में, मन में विचार कर रहे हैं, दिन रात जो वो मन में सोच रहे हैं मने मने कि सरकार दिए पारतो ना नौकरी जने जान जने जाने, कि हमको लगता है कि सरकार सभी को तो नौकरी नहीं दिए दे पाएगा, इसीलिए हम हाथ जोड़कर आपसे निवेदन करते हैं, कहा यो सब सज्जन यानी सभी सज्जन को, भाई बंधु को, चास वासे मने देहाक सब जने, कि खेती बाड़ी में भी कुछ कुछ ध्यान दीजिए, जरूरी नहीं कि सब कोई नौकरी करिए, है ना। यह बातें जो वो किसमें किया गया है, पपीता खेती जो कविता है उसी में से यह बातें जो वो किया गया है। अगला सवाल है कि उत्तम खेती मध्यम बान, नीच चाकरी भीख निदान, मन लगाए सफल करा सभिन ई बखान। ई कौन कविता का लागे? तो यह पपीता खेती से लिया गया पंक्ति है। अगला सवाल है कि पपीता खेती में कवि मुख्य रूप में की कहे खोजल हत? कि सरकार सबके नौकरी देतो ना, खेती में मन ना उचटावा, कि खेती बाड़ी से अपन मन ना भटकावा, खेती बाड़ी करा, खेती उत्तम है चाकरी नीच है। कि भले आज तो नौकरी के ऊंचा बुझे लगल है, लेकिन नौकरी आज भी जो वो खेती बाड़ी से हेठे है, है ना। काहे कि नौकरी तो एक पीढ़ी तक चलतो, लेकिन खेती बाड़ी जो वो पूरा पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहो है, है ना। तो यह बातें यहाँ पे किया गया है, उसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। हमने एक बोन झार संग नाता। अगला सवाल है कि हमने एक बोन झार संग नाता कवि कर लेखा लगा? तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। हमने एक बोन झार संग नाता कविता कर मूल भाव की है, तो इसमें से मूल भाव क्या है इस कविता की? तो हम लोगों के बोन, हम लोग के या हमने के बोन झार संग नाता, ये कि हम लोगों का जंगल से जो वो नाता है, तो इसका मूल भाव क्या है? तो इसका मूल भाव जो बताया गया वो पहला तो पर्यावरण सुरक्षा, क्योंकि हम लोगों पेड़ की पूजा करते हैं, वृक्षों की पूजा करते हैं, पर्वतों की पूजा करते हैं, नदी नाला की पूजा करते हैं, जलों की, जल की पूजा करते हैं, सूर्य की पूजा करते हैं, यानी हम लोग प्रकृति पूजक है, इसलिए पर्यावरण की सुरक्षा की हम लोग बात हमेशा करते हैं। संतुलन बना रखने, बना करके हम लोग रखते हैं और जड़ी बूटी से दवाएं बने हैं। ज-, जड़ी बूटी का भी महत्व यहाँ पे भले आज धीरे धीरे आयुर्वेदिक बढ़ घट रहा है, लेकिन धीरे धीरे फिर से अपना अस्तित्व में जो वो आयुर्वेद आने वाला है। तो ये सभी बातें यहाँ पे जो वो किया गया है। चारों जुगे ऋषि मुनि बोने बासा, इस पंक्ति में कहने का भाव क्या है? तो चारों जुगे ऋषि मुनि कि चारों युग में जो, जो वो ऋषि मुनि, ऋषि मुनि का जो स्थान था रहने का वो जंगल ही रहा है, है ना। क्यों ऐसा क्यों था? क्योंकि वहां पे ऋषि जो वो ऋषि मुनि जो थे वो शांत मन से वो जो वो ध्यान लगा पाते थे, है ना। हुआ नाना रकम चरण चिंगुनी पावाहत, और हुआ फल फूल जड़ी बूटी से ये सभी मिलता था। यही कारण है कि जितने भी ऋषि मुनि थे वो सभी जंगल में ही वास करते थे। अगला सवाल है कि च्यवनप्राश कौन बनावल बनावल हत? तो इसमें से इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला सवाल है कि एखन सभिन रोपा गाछ यूकालिप्टिस बाढ़ी जैतो जीवनिक स्टेटस, है ना। बोलते हैं कि एखन सभिन रोपा गाछ यूकेलिप्टस बाढ़ी जैतो जीवनिक स्टेटस, कि अभी जो वो धीरे धीरे सभी को ए, अगर अपना स्टेटस बनाना है जीवन का तो आपको पेड़ पौधे लगाने चाहिए, है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे जीवन का स्तर बात किया गया, सामाजिक स्तर और आर्थिक स्तर, ये सभी स्तर जो वो आपका ऊंचा होगा। अगला सवाल है चासक छुआ भेला बबुआन, चासक छुआ भेला बबुआन कविता कौन किताब से लेल गेल है? तो यह एक, ek mauni phool से लिया गया कविता है। चासक छुआ भेला बबुआन कविता कौन कवि की रचना लगे? तो यह संतोष कुमार महतो जी की रचना है। बाबुआन कर माने किए वो तो बाबू घर एक छुआ नियर फुटानी बाज कोरही, ये सभी जो वो इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, अगला कविता है बड़ी मार, अपमान के बदला की रंग लेल जाए? तो अपमान का बदला जो वो अधिक सम्मान दे करके लिया जाता है, है ना। कि अगर अपमान का बदला लेना है तो उससे उसको जो वो उससे भी अधिक सम्मान दीजिए। अगर आपको वो बेइज्जती किया तो आपका जरूरी नहीं कि आप भी उसको बेइज्जती करके आप उसको और भी सम्मान दे करके उसको जो वो अपने आप में गलानी महसूस करवा दीजिए, है ना। तो उसी को बोला गया बड़ी मार, मतलब भीतर मार। अगला सवाल कि बड़ी मार कविता लेता रहे एगो बेस खोरठा लोकोक्ति छांटा। तो जैसन के तैसन थारिक भात पारी पारी और दुश्मन के ऊंच पीढ़ा। तो नहीं बोला गया दुश्मन के ऊंच पीढ़ा, यानी दुश्मन को जो वो ऊंचा सम्मान मान सम्मान दीजिए, वो खुद जो वो अपने आप में आत्मग्लानि महसूस करेगा और वो आपको अगला बार से आपका भी वो सम्मान करना शुरुआत कर देगा। तो ये सभी बातें यहाँ पे किया गया है। अगला सवाल है कि अब महतो आपुस घरें देवान के की भेलै। तो महतो घर जब आपुस घर जो देवान आते हैं भोजन करने के लिए, तो क्या होता है कि जो महतो जाते हैं, जो उनका रिश्तेदार था उनको तो बढ़िया बढ़िया खाना मिलता है और थोड़ा सा अच्छा खाना मिलता है, लेकिन उसके साथ में जो देवान थे उनको थोड़ा खराब खाना मिलता है। इधर इनको दही मिलता है वो पूरा गाढ़ा दही, और उनको पानी वाला दही दे दिया जाता है। तो वही वहाँ पे देखते हैं कि खाने पीने में भेदभाव होता है। क्यों? क्योंकि महतो जो वो उसका अपना रिश्तेदार था, जबकि देवान जो था वो उसके साथ में गए हुए थे। तब सोचे कि देवान की इसका बदला तो हम एक दिन जरूर लेंगे। तो एक दिन क्या होता है कि महतो के आप जो रिश्तेदार था वो भी गया था महतो के घर में, तो उन दोनों लोगों को क्या है कि देवान ने क्या किया, अपने घर में बुलाया एक दिन खाने पीने के लिए। और उस दिन जो बड़ा मान मर्यादा से बढ़िया से इज्जत करके और खाना पीना पूरा खिलाया और पूरा बढ़िया से खिलाया पिलाया, जिसके कारण से उस दिन उन लोगों को महसूस हुआ कि इस तरह से हम लोग जो उस दिन किए थे वो बहुत गलत किए हुए थे, है ना। तो ये सारी बातें यहाँ पे किया गया है। तो यहाँ पे क्या है कि महतो आपस घरे देवान के की भेलै तो खाए पिए में भेदभाव करल गेल हलै, है ना, खाए पिए में भेदभाव करल गेल हलै। देवान घरे महतो आपस के की करल गेलै तो देवान घर जब महतो और आपस के जब जाते हैं तो वहाँ पे क्या है कि बड़ी भारी स्वागत भेलै, दमे दही चूड़ा खाए ले मिललै और दमे मान मर्यादा भी भेलै, जेकर कारण से कह भी उठलथिन महतो कि आज जो वो तू हमरा बड़ी मार दिले, मतलब भीतर मार कि ऐसन मान सम्मान करके हमरा तू वो सब याद दिया दिले कि हम उस दिन ये कर लिए वो बड़ा बहुत बड़ा गलती कर लिए, है ना। तो ये सभी बातें यहाँ पे किया गया है। अगला सवाल है कि बड़ी मार कविता केकर पर आधारित है? तो दरअसल यह एक बड़ी मार कविता जो है वो किस चीज पर आधारित है? तो यह जो वो एक लोक कथा पर आधारित है। क्या है? लोक कथा पर यह एक आधारित है। अगला सवाल कि बड़ी मार कर अर्थ की है वो है? तो बड़ी अर, बड़ी मार का यहाँ पे अर्थ जो बताया गया इस कविता में वो बताया गया है भीतरी मार, यानी भीतर का चोट, है ना, अंदर का चोट। अगला सवाल है कि विजय करा कैसन शब्द लागे? तो विजय करा नहीं बोलते हैं खाने के पहले कि विजय करा, यानी खाए खातिर निमंत्रण देना, लोटा लेकर के बोल विजय करा, यानी खाने का निमंत्रण देना। महतो कर हिया अभिप्राय की है? तो महतो का अर्थ यहाँ पे जो बताया गया वो गाँव में धनी आदमी, गाँव का राजा, गाँव के मालिक, ये सभी मतलब गांव का बड़ा आदमी के बारे में यहाँ पे महतो जो वो बताया गया है। देवान कर माने की है वो देवान का अर्थ होता है मंत्री या जो सलाहकार होता है बड़े लोगों का, उसको बोला गया देवान। अगला सवाल है कि देवान आपन तिरस्कार कर बदला कैसे लेल? तो वो क्या है कि देवान जो वो अपना तिरस्कार जो अप, उसको जो बेइज्जती हुआ था उसका बदला वो बेसी आदर सत्कार करके वो बदला उसका लेते हैं। अगला सवाल है कि कहे भैलेन देह देलह बड़ी मार देवान भूलब नाय आर जब तक रहत परान।
काहे कि उनको जो वो बोलना पड़ा कि दिल है बड़ी मार देवान, कि देवान आज तू बड़ी बड़ा मार दिल है हमरा, भूलब नाय आर कि अब और नहीं भूलेंगे जब तक रहत परान, कि जब तक जिंदा रहेंगे यह चीज, यह बात जो वो हमको हमेशा याद रहेगा, इस चीज को कभी हम नहीं भूलेंगे अपने जीवन में जब तक जिंदा रहेंगे। देवान कर सत्कार के महत्व आपुस ई पाता की कहला। तो देवान यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जो बोलते हैं वो बोलते हैं कि देवान बड़ी मार मारल, आपन करनी के पछतावा भेलै और जिंदगी भर नाय भूलब। ये सभी बातें जो वो यहाँ पे बोलते हैं वो लोग। बड़ी मार कर दूसरा शीर्षक की हबत, अगर बड़ी मार के दूसरा शीर्षक अगर आपको बनाना हो तो ऐसे में दूसरा शीर्षक इसका क्या हो सकता है, तो दुश्मन के ऊंच पिरहा। <coughs> ऐसो हतै बोड़ो नुनुक मैट्रिक पास, ये 25वीं कविता है। तो ऐसो हतै बोड़ो नुनू मैट्रिक पास कविता केकर लिखल लागे, तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। ऐसो हतै बोड़ो नुनू मैट्रिक पास कविता कौन किताब से लेल गेले, तो यह ek mauni phool से लिया गया कविता है। नुनू नुनू के मैट्रिक पास करे खातिर की की उपाय करलथिन, तो बारहों महीना ट्यूशन लगा दिलथिन, परीक्षा कॉपियो ठीक करावे करायलथिन और दुर्गापुर एक ध्यान भी लगवाहत। तो ये सभी काम करलथिन, है ना, नुनू मैट्रिक पास करे खातिर। मास्टर नुनुक बाप के की सपना देखबल रहत कि लंबा हो बोने के सिपाही बनतो, है ना, हियाँ बड़ी आमदनी है और मैट्रिक पास कर लें लगाए लगाए देबे ओकरा नौकरी। तो यह आशा जो वो सभी शिक्षक लोग जो वो मास्टर लोग जो वो नुनू के बाप से लगाते हैं, काहे कि नुनू के बाप जो वो मास्टर सबके खूब सेवा करोलथिन और नुनू भी करोले, है ना। बापे बापे नुनू के बोने के सिपाही की ले बनवे खोजल है, काहे कि एकर में ढेरी आमदनी हले, बेसी आमदनी हले, काहे कि ई बात भी कहलकै, और बोन सिपाही के इज्जत भी बड़ी हवो है और बोन बचवे को ओकर साध रहे। तो यहाँ पे पहला तो जो मेन मकसद था वो तो था कि बोन सिपाही कर में बड़ी आमदनी यानी पैसा बड़ी कमाए हले, से चलते नुनू के बाप जो है वो नुनू के बोने के सिपाही बनवे खोजा हले। नुनू पास कर ले हाजिर करबै आध मुड़ पाठा, धूरा गोणे हाजिर करबै गछल हियन जेटा। ई पाता है कौन भावे के झलक पावा है, तो वो गछो हथिन, है ना। नुनू नुनू बाप को होथिन कि नुनू अगर हमारे मैट्रिक पास करता है तो जोन गोड़े हम आज गछल हियो वह गोड़े तुरते धूरा गोड़े मतलब तुरते वह तरी घूर करके एकदम जैसे पास करते तुरते हम एगो पाठा काटबे, है ना, गच, जे गछल हिये। तो यहाँ पे जो बताया गया इस पंक्ति में वो किस भाव का झलक देखने को मिलता है, तो काना पतियारी भाव यहाँ पे देखने को मिलता है। अगली कविता है तेल मालिश। तेल मालिश कौन किताब कौन किताब से ले गया तो ek mauni phool से लिया गया कविता है। किसके द्वारा लिखा गया, तो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखा गया है। तेल मालिश कर माने किए हुए तो तेल लगाना या खुशामद करना, है ना, तो ये सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल कि तेल मालिश करे की हक है, तो तेल मालिश करने का यहाँ पे अर्थ क्या है, यहाँ पे कई बार सवाल पूछा जाता है, तो यह एक आहना है, मुहावरा भी है। तेल मालिश करना नहीं बोलते कि खुशामद करना, यानी तेल मालिश करना पड़ेगा, यानी किसी को खुशामद करना पड़ेगा।
अगला सवाल है कि खुजली घाव घोस कौन तेल से ठीक हबो है? तो अगर किसी व्यक्ति को खुजली घाव घोस हो गया है तो वैसे में जो वो कोचरा तेल का मालिश करने के लिए बोला जाता है। तो यहाँ पे तेल का गुण बताया गया है, मुख्य रूप में तेल मालिश का कौन कौन सा गुण है, सभी तेल का वर्णन किया गया है। कर-, करंज तेल, नीम तेल, कुसुम तेल, कोचरा तेल, करुआ तेल, है ना, सब तेल के, कोड़ी तेल, सब एक तेल के यहाँ पे बखान कर लिए कि कौन तेल के की गुण है से। अगला सवाल है कि गात बात सर्दी खोखी में कौन तेल लगवे के चाहिए? तो जब स्वर-, सर्दी खोखी ककरो होबो है तो वैसन में क-, की सलाह दिया जाए तो करुआ तेल लगवे के सलाह दिया जाए, सरसों तेल, है ना। मिनिस्टर ऑफिसर पुलिस के तेल मालिश कर लें की पैब है? तो अगर वहाँ पे मु-, मिनिस्टर और ऑफिसर के अगर तेल मालिश कर लें तब मनवांछित बख्शीश मिलतो, पहला तो बख्शीश मिलतो, कुछ प्रमोशन भी मिलतो और टेंडर भी मिलतो, तो ये सभी चीज मिलतो, है ना। अगला सवाल है कि जेटा ना हवत टाका देलें पूरन हवे सेटा तेल मालिश कर लें, कि जो काम जो वो पैसा देने से नहीं होता है वो काम जो वो पूरा हो जाता है तेल मालिश करने से। तेल मालिश करने का यानी उसका जो वो चाटुकारिता करना, आगे पीछे करना, है ना, ते खुशामद करना। तो इस पंक्ति से तेल मालिश के रूप में को-, किस रूप में प्रयोग करल गेल है? तो यहाँ पे जो प्रयोग करल गेल है वो कौन रूप में करल गेल है? यहाँ पे मुहावरा के रूप में प्रयोग करल गेल है। तेल मालिश कविता केकर लिखल लागे? तो संतोष कुमार महतो लिखल हथिन। अगला कविता है दुगा मुदा दागटा रही जाए। मानुष भय करिहा नाय अत्याचार, सब दिन केऊ रहते नाय लाचार। कई बार क्या होता है कि जब आपके पास में दिक्कत होता है तो लोग जो वो दिखाते हैं कि आज हम बड़े हैं और आपके ऊपर में अत्याचार करते हैं, लेकिन वो भूल जाते हैं कि कल हो सकता है कि हमारा क्या पता कि कल हमारा बुरा दिन आ जाए और उसका दिन अच्छा हो जाए। तो ये सब हमें जो वो भूलना नहीं चाहिए। तो वही बोलते हैं कि मानिस भ-, मानुष भय करिहा नाय अत्याचार, सब दिन केऊ रहते नाय लाचार। कि मनुष्य होकर के किसी पर अत्याचार नहीं करिएगा, जरूरी नहीं है कि सब दिन उसका एक ही जैसा रहेगा और सब दिन वो लाचार रहेगा। हो सकता है कि कल आप लाचार हो जाएं और वो आपसे ऊपर आ जाए, इसलिए इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। तो यह पंक्ति जो लिया गया है वो किस कविता से लिया गया है, है ना, किस कविता का टुकड़ा है, यानी किस कविता का पंक्ति से, किस कविता से लिया गया है। तो अगर बात करें तो यह जो वो मुदा दागटा रही जाए इस कविता से लिया गया है। देशे कौन साले भारी अकाल पड़ल है? तो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में जो भारी अकाल पड़ा हुआ था। कविताएं प्रयोग भेल शब्द सुरही शब्द के माने की है यहाँ पे? तो सुरही का अर्थ यहाँ पे जो बताया होता है वो होता है धान रस चुसवैया, एक कीड़ा होता है उसी को सुरही बोला जाता है। अगला सवाल है कि कविता का प्रयोग भेल बहियार शब्द एक सही माने छाटा। तो बहियार का अर्थ होता है दोहर खेत की श्रृंखला, है ना, बहियार उसी को बोला जाता है।
मुदा दागटा रही जाए कविताएं की संदेश है? तो दुखे के दिन पार हवय और सुखे के दिन आवे, जरूरी ना कि हमेशा दुख का दिन ही रहता है। केकरो ऊपर अत्याचार ना करे चाहिए, सब दिन एके एके ना रहे। तो ये सभी बातें यहाँ पे मुदा दागटा रही जाए कविता में संदेश जो वो कवि देते हैं। मुदा दागटा रही जाए कविता केकर लिखल लागे? तो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। भारत देश से कौन बछर है अकाल पड़ल है? तो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में जो वो अकाल पड़ा हुआ था। भारत देश से कौन बछर पानी नाय भरल रहे? तो यह इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ छियासठ में। अगला सवाल कि जे जे मास्टर हला बेसी होशियार बाजार बाजरा गहूं बेची किनला बहियार। कि जब उस समय जब अकाल पड़ा हुआ था तो उस समय क्या था कि सरकारी और अन्य देशों से जो वो गेहूं बाजरा ये सब बांटने के लिए मिला हुआ था। तो उस समय की करलथिन कि मास्टर सब बाँचे बांटे छोड़ करके कते आदमी जमा करके रख ललथिन और कतना बहियार खरीद ललथिन उ घड़ी, है ना। तो बहियार माने की होबो यहाँ पे? बहियार माने होबो डाबर खेत, जे पानी पानी रहे वाला खेत होबो ना ओकरे डाबर ये बहियार बहियार या तो फिर डाबर खेत के कहल गेल है। और बायद मतलब जे ऊपर वाला खेत होबो ओकरा बायद कहल गया कहल जाए, है ना। टाण मतलब ऊपर वाला जे सुखल सुखल टाण होबो। मानुष भय करिया ना अत्याचार सब दिन केहू रहे न लाचार, ये पंक्ति कौन कविता से लेल गेल है? तो मुदा दागटा रही जाए इस कविता से लिया गया है। एखन सुरही खा हथिन कते पुरनाचार, हिया सुरही शब्द के माने की होबो? तो सुरही माने होबो धान खाइए एगो छोट मोट कीड़ा होबो ओकरे कहल गेल है। अगला सवाल है कि अकाल हेल बाद लोक में कौन निशा चढ़ल? तो जब अकाल भेलै तो ओकर बाद सबके खेती करे के निशा चढ़ गेलै कि अगर खेती बढ़िया भेल रहतलो और धान धान चार अगर बढ़िया से उगा के रखले रहले तो आज खायल भतलो, लेकिन आज देखें कि अगर हमने बढ़िया से उपजा के ना रखनी खेती बाड़ी करके तो आज अकाल पड़ले तो खाए के दिक्कत हो रहे। तो यह बातें जो वो किया गया है, यही निशा चढ़ता है किसका? तो खेती बाड़ी करने का। अगला कविता है धान चोरी। आश्विन माह से कौन धान पाका है? तो आश्विन महीना में जो धान पकता है वो गोड़ा, साठी, करहनी, ये सभी धान जो वो आश्विन महीना में पक जाता है। अगहन महीना में कौन धान पकता है? तो बासमती, तुलसी, मकुल, रघुसा रघुसाइल, ये सभी धान जो वो अगहन महीना में पकता है। जबकि कार्तिक महीना में कौन सा धान पकता है? तो कार्तिक महीना में कोया, राइस, झूलर, ये सभी धान जो वो कार्तिक महीना में पक जाता है। तो सभी अलग अलग महीने में जो वो अलग अलग धान रोपाता है और अलग अलग महीने में काट भी लिया जाता है। धान चोरी भय जाए से लेल बचवे के लेल की करे पड़ो है? तो धान चोरी भय जाए से के लेल ओकर बचवे खातिर की करल जाए? तो ओगरा ओगरी करल जाए, देख रखवाली करल जाए, देखभाल करल जाए, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। खेते गोबर गोइठा कौन महीना देहत? तो खेते गोबर गोइठा जो वो जेठ महीना में देल जाए।
अगला कविता है उनतीसवीं कविता है ये, ई बछर हते दादा शादी। कौन रकमे भा-, कौन भावे कविता लागे? तो यह जो वो किस भाव की कविता थी? यह फिंगाठी, यह कह सकते हैं कि व्यंग भाव की कविता है। हाँ, यह इसमें से व्यंग किया गया। ई बछर हते दादा शादी कविताएं केकर ऊपर फिंगाठी करल गेल है? तो यहाँ पे तिलक दहेज लोभी का जो लड़का का पिता होता है उसके ऊपर में यहाँ पे व्यंग किया गया है ना। तो तिलक दहेज लोभी बोरेक बाप के ऊपर में व्यंग करल गेल है, है ना, ओकरे ऊपर में फिंगाठी करल गेल है। फिंगाठी का अर्थ होता है व्यंग, यानी किसी पर नहीं बोलते कि ताना मारना या उसको उसके ऊपर में बताना, उसके बारे में चर्चा करना, तो उसी को व्यंग्य बोला जाता है, है ना। अगला सवाल है कि अंगना कादो करे अधपूरक वाक्य की ई कविताएं आयल है उ की लागे? तो अंगना कादो करे नहीं बोलते कि अंगना कादो कर दिले, ओकरा जल अगर पैसा ओकर हो तो ओकरा पैसा दे दी, एकदम पूरा अंगना कादो कर दिले, मतलब घूर घूर आना, पूरा घर में बार बार आना, परेशान करना। तो यह एक पहेली है। क्या है? यह एक पहेली है। अगला सवाल है कि अंगना कादो करे के माने की हबो? तो घूर घूर आवे के कर माने हबो है। अगला सवाल है कि कविताएं गदी शब्द प्रयोग कौन अर्थ में करल गेल है? तो गदी शब्द का अर्थ होता है ढेर बेसी, है ना, ढेर बेसी इसका अर्थ होता है, यानी बहुत अधिक, है ना, बहुत अधिक होता है इसका अर्थ। कविताएं प्रयोग भेल आपुस शब्द एक सही माने छांटा। तो आपुस का अर्थ होता है हित कुटुम, हित कुटुम, आपन आदमी जो होता है मेहमान, उसी को बोला जाता है, है ना, आपुस अजाना। अगला सवाल है कि विपद भेलो भारी कविताएं कौन चीज के विपद भेल है? तो यहाँ पे खेती बाड़ी करे के विपद यहाँ पे बात करल गेल है, है ना। तो विपद भेलो भारी यहाँ पे खेती बाड़ी के विपद के बारे में यहाँ पे चर्चा जो वो किया गया है। अगला सवाल है कि विपद भेलो भारी कविताएं लेता रहे कौन टा सही है? तो खेते काम करनिहार लोग के कमी भय गेल है, संयुक्त परिवार टूट रहा है और बूढ़ा बुजुर्ग हेला भय रहा है, ये सभी बातें यहाँ पे किया गया है। अगला सवाल कि विपद भेलो भारी कविता के लेता रहे कौन बात सही ना है? तो चास बास करना मुश्किल भय गेल है, कोई खेती बाड़ी करे खोजना है, छुआ पोता पढ़े लिखे लागल है ना, पढ़े ना लिखा, यहाँ पे था कि छुआ पोता सब पढ़े ना लागल हत, है ना, पढ़े लिखे ना लागल है, तो यहाँ पे नाय शब्द छूट गया है जो कि ये गलत है, है ना। अभी छुआ पोता जो धीरे धीरे पढ़ने लगे। कल कारखाना लोग टटका मजदूर बन रहा हत। अब क्या है कि खेती बाड़ी करना छोड़ करके कहीं भी जा करके जो वो कोई कारखाना में वो ए, टटका मजदूर हो गया, यानी मजदूरी की और तुरंत पैसा मिल गया, उस तरह से मजदूरी जो वो लोग आजकल करने लगे हैं। अगला सवाल है कि विपद भेलो भारी कविताएं प्रयोग भेल शब्द मुनीस कमियां कर माने की वो तो नौकर, नौकर जो भी मजदूर मुंशी होता है उसी को बोला जाता है, है ना। विपद भेलो भारी कविताएं प्रयोग भेल शब्द टान के माने की हुए तो टान का अर्थ होता है कमी, है ना। ना बोलते कि अबरी तनी पैसा कौड़ी टान भई गेलै, मतलब प-, पैसा कौड़ी तनी कमी भई गेलै, है ना, तो ओकरा बोलल जाए कमी।
अगला सवाल है कि विपद भेलो भारी कविता कौन किताब से लेल गेल है? तो यह ek mauni phool से लेल गेल है। ई कविताएं की समस्या के देखवल गेल है? तो यहाँ पे गांव से पलायन कर समस्या दिखाया गया है, गांव में भूखे की समस्या दिखावल गेल है, गांव में खेती बाड़ी करे की समस्या, ये सभी समस्या के ऊपर में इस कविता को लिखा गया है, विपद भेले भारी। अगला सवाल है कि विपद भेलो भारी कविताएं आयल शब्द गोरखिया मुनीस कर माने की है? तो यहाँ पे गोरखिया कमियां इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि कवि के अनुसार एक नौकरी पेशा की लागे? तो यह एक पीढ़ी का काम है, है ना, जबकि खेती बाड़ी जो वो कई पीढ़ी तक चलता है। कवि के अनुसार दामोदर झारखंड का क्या है? तो झारखंड का रूर प्रदेश कहा जाता है दामोदर क्षेत्र। आजकल जते हथ नौजवान केऊ ना उठे जाहत बिहान, खेती बाड़ी ऊपर नखे ना ध्यान, ई पाता गुलिन कौन पाठ से लेल गेले? तो यह पंक्ति जो लिया गया है वो कहाँ से लिया गया? तो विपद भेलो भारी इस कविता से लिया गया है। बोलते हैं कि आजकल जते हथ हथ नौजवान, यानी आजकल जितने भी नौजवान है यानी युवा हैं, केऊ ना उठे जाहत बिहान, कोई भी सुबह उठ नहीं पाते हैं, खेती बाड़ी के ऊपर नखे ध्यान, किसी को खेती बाड़ी गृहस्थी पर ध्यान नहीं है। आज की आखिरी कविता है विदाई, ये इकतीसवीं कविता है ek mauni phool की। और आइए इससे प्रश्न देख लेते हैं। विदाई कविता केकर लिखल लागे? तो यह संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखी गई कविता है। विदाई कविता कौन किताब से लेल गेल है? तो ek mauni phool से लियल गेल है। विदाई कविताएं कवि केकर विदाई करे हत? तो प्रशिक्षण खातिर जो भी मास्टर आते हैं उसी की विदाई के बारे में यहाँ पे चर्चा किया गया है। कौन चीज कर शिविर लागल है? तो यहाँ पे नई शिक्षा नीति को लेकर के शिविर लगता है। जिस स्कूल में संतोष कुमार महतो पढ़ाते हैं तो वहीं पे कुछ शिक्षक जो वो इसके बारे में यहाँ पे नई शिक्षा नीति को लेकर के यहाँ पे चर्चा करने के लिए आते हैं और शिविर लगता है। राष्ट्र निर्माता ककरा कहल गेल है? तो मास्टर सबके जो वो राष्ट्र निर्माता कहल गेल है। अगला सवाल है कि जनगणना और पशु गणना केकर से करवल जाए? तो सरकारी मास्टर से ही करवल जाए। शिविर कई दिन तक चलल है? तो शिविर जो था वो दस दिनों तक वह शिविर जो वो चला हुआ था। अगला सवाल है कि शिविर भाई भूल नाय जी हा ई पाता के बारे दोहराए के की भूले नाय कहल हत। तो शिविर में जो सिखल बात है, जो बुनियादी शिक्षा है, है ना, और असेसमेंट परिपाटी है, ये सभी को बात बोलते हैं कि वही लेखक बोलते हैं कि ये सभी चीज़ों को आप भूलिएगा नहीं, है ना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। शिविरे भाई कहे के माने की है? तो शिविर में जो भी मास्टर आते हैं उसके बारे में यहाँ पे चर्चा जो वो किया गया है। आज का आखिरी सवाल है कि शिविर में कतेक जन आयल रहत? तो यहाँ पे आपको कमेंट करके इसका आंसर बताना है कि शिविर में कुल कितने लोग आए हुए थे। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में हमें लिखिएगा कि इसका सही आंसर क्या होगा। साथ ही साथ इसमें बताइएगा कि जितना भी उसमें से शिक्षक आते हैं उसमें से मेल कितना होता है, यानी पुरुष कितने होते हैं और फीमेल कितने शिक्षिका होते हैं, ये भी आप जो वो हमें कमेंट करके जरूर लिखिएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आज का ये सेशन आप सभी को पसंद आया होगा और अच्छा लगा होगा।
अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आप ही के लिए हम लोग इतना मेहनत, दिन रात मेहनत करते हैं, तो इसलिए आप हमें ज़रूर सपोर्ट करें। और मिलते हैं अगले कविता में, जो भी अगला कविता संग्रह होगा उसको लेकर के हम लोग जल्दी आपके बीच में आएंगे। तो मिलते हैं अगली कविता में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए।